End of year sale, चार दिन का सबसे बड़ा सेलिब्रेशन 28 से 31 दिसंबर 2022। पाइए up to 90% off plus 50% extra validity, banking, SSC, railway, GATE, AJEE, teaching, state PSC, UPSC, defence और कई सारे एग्जाम्स पर। साथ ही साथ पाइए बहुत सारे प्राइजेस जीतने का मौका, जैसे अपनी फैमिली के लिए एक कार। अभी testbook ऐप पर जाइए, अपनी चॉइस के एग्जाम की सुपर कोचिंग पर जाइए, ज्वाइन नाउ बटन पर क्लिक कीजिए और प्रोसीड टू पेमेंट करके अपना पेमेंट मोड सिलेक्ट कीजिए और पेमेंट कीजिए। लास्ट सेल ऑफ 2022, अभी नहीं तो कभी नहीं। Enrol now.
Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल और आप सभी का स्वागत है testbook के हमारे सुपर कोचिंग के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म जहां पर हम आपको फ्री में तो पढ़ाते हैं, आपको बहुत सारी क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कराते हैं, लेकिन अगर आप यहां पर चाहते हैं अपने बेसिक के ऊपर काम करना, मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं <laughs> तो आपको हमारे प्लेटफॉर्म मतलब testbook की ऐप पर आपको आना पड़ेगा। तो testbook की ऐप को डाउनलोड करिए और यहाँ पर जैसा कि आप सभी जगह पर न्यू ईयर न्यू ईयर की तो धूम सुन रहे हैं, हमारे यहाँ पर भी इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज के वीडियोस, उनके हमारे लाइव क्लासेस और उनके क्लासेस के आधार पर आधुनिक पैटर्न पे मॉक टेस्ट, क्विजेस और उन सभी बच्चों के साथ कंपटीशन, लाखों बच्चों के साथ जो आपके साथ एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है, यहाँ पर SSC GD जो कि यहाँ पर मात्र दो सौ चौबीस रुपए में मिल रही है। जी हाँ, SSC GD के कोर्स में आपने इनरोल नहीं किया है तो SSC GD पास जो कि लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। और दोस्तों ये तब आपको मिलेगा जब आप कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे <coughs> पंकज, मेरा नाम पंकज चौबे, तो पंकज आपको लिखना है और चौबे का सी, ये कूपन कोड का इस्तेमाल करना है दोस्तों और इनरोल कर जाना है, जिससे कि आपको यहाँ पर सर्वाधिक डिस्काउंट मिलेगा और किसी एक विनर को कार जीतने का मौका। यही नहीं, अगर आप SSC सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं वहां पर भी आपको यहाँ पर सर्वाधिक डिस्काउंट मिल रहा है। यहाँ पर भी कूपन कोड पंकज सी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये देखिए आपको अप्लाई कूपन में जाना है और पंकज सी कूपन कोड का इस्तेमाल करके सर्वाधिक डिस्काउंट का फायदा उठाना है। यही नहीं दोस्तों, SSC सीजीएल टीयर 2 का कोर्स भी यहाँ पर हमने लॉन्च किया हुआ है, जहां पर आपको छह महीने का कोर्स मात्र आठ सौ निन्यानवे रुपए का मिल रहा है। तो अभी जाइए अपने सपने की जो उड़ान है उसको पूरा करने के लिए आप testbook के सुपर कोचिंग जो कि आपकी ऐप पर उपलब्ध है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो SSC, रेलवे, बैंकिंग हमारे तीनों का जो कंबाइंड कोर्स है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा पंकज सी कूपन कोड में मात्र हमारे अट्ठारह सौ निन्यानवे उन्नीस रुपए में। ये देखिए पंकज के बाद चौबे सी जरूर लगाइएगा, ये देखिए, ये आपको मिल रहा है मात्र अठारह सौ उन्नीस रुपए में। और आपको ये भी याद रखना है कि ये आपका अट्ठारह महीने के लिए आपको हो जाएगा। दोस्तों इस तरीके से ये शानदार कोर्सेज जो आपके प्रिपरेशन में आपकी मदद करने वाले हैं, ये उन देखिए हमारे कर्तव्य पथ पर तो हम ही को चलना है, लेकिन उस पर पगडंडियों बनाने का काम जो है ये आपको रिसोर्सेज करते हैं, जो आपको यहाँ पर testbook के ऑफिशियल हमारी ऐप पर जा करके मिल जाएगा। जाइए और अपने सपनों की उड़ान इकतीस दिसंबर तक जरूर इनरोल करके शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो तीन सौ चौ-, दो सौ चौबीस रुपये का ये कोर्स आपको बहुत शानदार तरीके से यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। सर कल क्लास क्यों नहीं हुई थी? तो कल थोड़ी सी तबीयत ऊपर नीचे हो गई थी जिससे क्लास नहीं हुई थी। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। जल्दी से सारे लोग जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं अपने दोस्तों के साथ सेशन को शेयर कर दें और जल्दी से यहाँ पर क्ल-, पहले प्रश्न से ही यहाँ पर जुड़ना है और सारे प्रश्नों को बनाना है, ठीक है। चलिए <clears throat> शुरू करते हैं आज के इस शानदार सेशन को और पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर लेकर के आते हैं। The story of my experiment with truth, इस किताब को किसने लिखा है? ये पिछली बार के हमारे प्रश्न में पूछा गया था कि सर <clears throat> हाँ पीएम माँ, पीएम नरेंद्र मोदी जी की माँ का भी निधन हो गया है और मतलब सौ वर्ष की आयु में पीएम साहब की माँ का जो है निधन हुआ है, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। चलिए तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, हमारे महात्मा गांधी जी की शानदार किताब थी the experiment story of experiment with the truth, the story of my experiment with the truth, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम की शानदार किताब आप देखेंगे विंग्स ऑफ फायर, जो कि इनकी किताब इनकी स्टोरी के ऊपर बताता है। तो विंग्स ऑफ फायर के ऊपर आप देख सकते हैं काफी महत्वपूर्ण है। जवाहरलाल नेहरू जी की डिस्कवरी ऑफ इंडिया बड़ी फेमस है। नरेंद्र मोदी जी की किताब एग्जाम वॉरियर एग्जाम में ऑलरेडी पूछ चुका है, तो एग्जाम वॉरियर किताब जो है नरेंद्र मोदी जी की शानदार किताब है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, नागरिकता कानून को आप किस नंबर वाले हमारे आ, किस देश से देखेंगे कि हमने अडॉप्ट किया है? नागरिकता कानून की अगर हम बात करते हैं तो हमने कौन से देश से अडॉप्ट किया हुआ है? जल्दी से सारे लोगों को बताना है, है और जल्दी से फटाफट सारे जितने भी लोग हमारे साथ आते हैं वो जुड़ जाएंगे। यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर यूके के ऊपर टिक करना है। पार्ट नंबर दो में नागरिकता के बारे में पढ़ेंगे, ये यूके से हमारा मिला हुआ है। आमतौर पर जो रेतीले और हमारे सैलाइन नेचर की जो मिट्टी होती है उसको हम किस प्रकार की मिट्टी बोलती हैं? मतलब ये सैंडी और सलाइन नेचर मतलब खारी मिट्टी होती है, उसको आप कैसी मिट्टी बोलेंगे? खारी मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी है, आ, हमारी काली मिट्टी है, लेटराइट है या शुष्क मिट्टी है? तो हमारे ज़्यादातर रेतीले हिस्से में आपको ये देखने को मिलेगी। आपको बताना है ये किस प्रकार की मिट्टी का महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए, ये शुष्क है और ये हमको मरुस्थलीय भाग में देखने को मिलेगी, मरुस्थलीय भाग में ये आपको देखने को मिलेगी। अगले प्रश्न की तरफ चलते आपको यहाँ पर बताना है सरकार को जो हमारे प्राप्तियां अप्रतिदेय होती हैं उनको हम लोग किस नाम से जानते हैं? टैक्स रिसिप्ट है, हमारे डायरेक्ट रिसिप्ट है, रेवेन्यू रिसिप्ट है या इनडायरेक्ट हमारे रिसिप्ट है? जल्दी से जवाब देना है जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया कि सर सही उत्तर होना चाहिए हमारे राजस्व रिसिप्ट या राजस्व प्राप्तियों की तरफ हमें टिक करना है। जो सरकार को पैसा मिलता है, इनकम होती है, उसको रेवेन्यू बोलते हैं, और जो पैसा खर्च करते हैं उसको एक्सपेंडिचर बोलते हैं, है ना। राजस्व पैसा जो आ रहा है सरकार के पास। अगला दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन आपको बताना है कि हमारे देश में वर्तमान के खेल और युवा मंत्रालय के मंत्री कौन रह चुके हैं। मतलब यहाँ पर ये देखिए पूर्व, ये हमारे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो पूर्व सरकार में, मतलब जो इसके पहले मोदी गवर्नमेंट थी उसमें कौन थे, यहाँ पे अभी आपको जवाब देना है। तो जब मोदी गवर्नमेंट का जो हमारा पहला पार्ट था उसमें अगर आप देखेंगे तो हमारे जो राज्यवर्धन सिंह राठौर हैं, जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता हुआ है, वो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। तो राज्यवर्धन सिंह राठौर ओलंपिक मेडलिस्ट, सही जवाब हो जाएगा एक नंबर। अगला प्रश्न आपके सामने लक्षद्वीप के ऊपर मैं प्रश्न पूछना चाहता हूं कि लक्षद्वीप जो है ये हमारा कहां पर स्थित है? इंडियन ओशियन है, पैसिफिक है, अरेबिक है या बंगाल की खाड़ी में? जल्दी से जवाब देना है सारे के सारे लोग। तो जनता का जवाब आना शुरू भी हो चुका है कि सर लक्षद्वीप जो कि हमारे कोरल हमारे आइलैंड से बने हुए हैं, प्रवाल की भित्ति से बने हुए हैं, सभी को मैंने करंट अफेयर्स की क्लास में बताया था, ये हमारे अरब सागर में स्थित दिखाई देंगे। ये देखिए, ये हमारा अरब सागर है और यहाँ पर जो है लक्षद्वीप आपको दिखाई देगा। हमारे यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपको बताना है, भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी फिलिंग द ब्लैंक्स जून 2018 में दुनिया के सबसे बड़े खिलाड़ी बन गए। मतलब इन्होंने सबसे ज्यादा मैचेस खेले और उसमें गोल भी इन्होंने किए हुए हैं, तो सबसे बड़े खिलाड़ी बन गए हैं ये दूसरे। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, ये सुनील छेत्री हैं, भारतीय टीम के कप्तान हैं, जो कि हमारे फुटबॉल में हमारा जो प्रदर्शन है उतना अच्छा नहीं रहता है, लेकिन फिर भी सुनील छेत्री, बाईचुंग भूटिया, इन लोगों ने बहुत अपनी तरफ से कोशिश की है। सही जवाब हो जाएगा दो नंबर। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर जवाब थोड़ा इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों को डर लगेगा मुझे पता है। पूंजी उत्पादन के दौरान कच्चे माल की किस्म और हाथ में पैसे को संदर्भित कौन करता है? The capital refer to the variety of raw material, money in hand during the production. यहां पर है फिक्स्ड इनकम होती है, वर्किंग होती है, हमारी ह्यूमन कैपिटल या हमारे फिजिकल कैपिटल। तो हम लोग बात करते हैं कि भैया अगर हमें कोई बैंक शुरू करना है तो हमारे पास इतनी वर्किंग कैपिटल होनी चाहिए, इतनी कैसे होनी चाहिए वर्किंग कैपिटल, जिसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं, हमारे रोकी नहीं। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे विषाणु के अध्ययन से आता है। सर विषाणु के अध्ययन को क्या बोला जाता है? बायोलॉजी बोलते हैं, पैथोलॉजी बोलते हैं, पेडोलॉजी बोलते हैं या वीरोलॉजी बोलते हैं? दोस्तों आजकल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब से कोविड आया तब से हमारे यहाँ पर ये वायरस के ऊपर बहुत सारी बातें होना शुरू हो गई। भाई वायरस ये करता है, वायरस से ये बीमारी होती है, ये होता है। तो वायरस जो बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, आप इसको वीरोलॉजी बोलेंगे। अच्छा बताइए, इंडियन वीरोलॉजी का हमारा हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इंडियन वीरोलॉजी इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर कौन बच्चे बताएंगे? यहां पर वही बच्चों का यहां पर जवाब आएगा जो यहां पर अच्छी तरीके से पढ़ाई पे ध्यान दे रहे होंगे।
तो यहाँ पर जनता बोली है सर इंडियन वीरोलॉजी का हेडक्वार्टर है, सबसे पहले जवाब किसका आ रहा है, जल्दी से जवाब आना चाहिए यार, अभी तक हम लोग सौ लोग नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे जनता बोली सर पुणे में, शुभांगी कुमारी बोले सर पुणे में यहाँ पे टिक करिए। मैं बिल्कुल शुभांगी की बात से बिल्कुल सहमत हूँ, पुणे में इसका हेडक्वार्टर है। और अभी जो वायरस हमारे लिए बड़ा ही खतरनाक बना हुआ है वो है हमारा बी एफ हमारा सेवन वायरस, जो बी ए फाइव का क्या है हमारा म्यूटेशन है, समझ रहे हो कि नहीं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आपको बताना कि गांधी इरविन समझौते का जो हमारा किस आंदोलन से संबंध आप यहाँ पे करके आएंगे, जवाब तो आप सभी को देना है। कुछ बच्चे जो शांत बैठे हुए हैं, सर हमको जवाब नहीं देना है, हम यहाँ पे सर क्लास में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वो लोगों को मैं बोलना चाहूंगा जरूर करिए क्वेश्चन को, बहुत चुनिंदा क्वेश्चन है। अब जनता बोल रही है सर हमारे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जब उन्नीस सौ उनतीस तीस में हमारा ये आंदोलन चल रहा था तो बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया और फिर गांधी जी ने उस गिरफ्तारी का फायदा उठा करके यहाँ पे इरविन ने उस गिरफ्तारी का फायदा उठा करके ये समझौता किया था। तो याद रखिएगा ये गांधी इरविन समझौता उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन। दोस्तों अगला यहाँ पर है किडनी अगर अच्छे से काम नहीं करते हैं, है ना, तो हम यहाँ पर किसके लिए, किस प्रोसेस के लिए डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे। यहाँ पे सर्कुलेशन है, फिल्टरेशन है, प्यूरिफिकेशन है या डायलिसिस है, किसके लिए डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे? भैया आपकी किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही है, आपको भाई ये कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए डायलिसिस, सही जवाब होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर हमेशा मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन आया तो मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहूंगा। पहला सुख है निरोगी काया, दूसरा सुख है पास माया, तीसरा सुख है पुत्र हो आज्ञाकारी। भैया देखिए आपके पास पैसा तो बहुत है लेकिन किडनी में विकार है, लीवर में सूजन है, ब्लड में कोई कमी है, तो याद रखिएगा वो करोड़ों की संपत्ति आपकी बर्बाद है। लेकिन आप कम कमाते हैं, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार कमाते हैं, लेकिन आप स्वस्थ है तो दुनिया के सबसे अमीर आदमी है। तो याद रखिए इस शरीर की कद्र करिए। किडनी, लीवर, ये जो करोड़ों के अंग लेके घूम रहे हो ना, जो अनमोल अंग हैं, ये इसकी कद्र करिए सभी लोग। और यहां पर डायलिसिस के ऊपर टिक करिए। अगला प्रश्न आपके सामने, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा कब की दिया गया था? सर का क्वेश्चन बहुत आसान है कि जम्मू कश्मीर के बारे में सर पूछ रहे हैं। सभी लोगों ने यहाँ पे कमेंट करना शुरू कर दिया है कि सर जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा सर तीन सौ सत्तर के तहत दिया गया है। याद रखिएगा मैं यहाँ पर इसके बारे में जरूर जिक्र करूंगा। आर्टिकल नंबर ट्रिपल वन ये हमें वीटो पावर के बारे में बताता है, <coughs> वीटो पावर के बारे में हमको जानकारी देता है। तो article number triple one veto power के बारे में जानकारी देता है। <coughs> The small pores on the lower surface of leaf, हमारे पत्ती की निचली सतह पर जो छोटे छोटे से छिद्र होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं? पोर बोलते हैं, स्पुंटन बोलते हैं, सीलिया बोलते हैं या स्टोमेटा बोलते हैं। सर का जवाब समझ में आ गया सभी को। हमारे पतली पत्ती की जो निचली सतह होती है उस पर जो छिद्र होते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो जनता ने यहाँ पे खुल के जवाब देना शुरू कर दिया। सर स्टोमेटा के ऊपर टिक करिए, जवाब सही हो जाएगा, पक्का कर दिया जाए स्टोमेटा। यहाँ पे जो सौ बच्चे हैं बोल रहे हैं सर स्टोमेटा के ऊपर टिक करें, कर दिया जाए चंदन। स्टोमेटा रंध्र बिल्कुल सही उत्तर है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने बहुत आसान सा है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल प्राइज किसको दिया गया था इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में? बहुत अच्छी तरीके से जवाब देना है।
तो यहाँ भी जनता बोल रही है सर राहुल ने, यहाँ पर विक्रांत ने, निंजू ने, सभी लोग बोले सर आपने बहुत अच्छी तरीके से बताया था कि सर इनको नोबेल प्राइज पहले मिला था और भारत रत्न बाद में मिला। भारत रत्न जो है ये इनको 1999 में दिया गया दोस्तों, और इनका नाम था अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन के ऊपर जितने हमारे स्टूडेंट गए, बिल्कुल सही जवाब है। पिछली बार के एग्जाम में हमसे पूछा गया था रघुराम राजन जो कि हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पूर्व गवर्नर थे, इनकी किताब का नाम ठोक दीजिए। इनकी किताब का नाम आप सभी लोगों को ठोकने को बोला गया था, कितने लोग कर पाएंगे? तो यहाँ पर जनता बोली है सर इनकी किताब लगातार पूछी जा रही है, किताब का नाम बहुत आसान है, I do what I do, I do what I do, ये इनकी किताब का नाम है। भैया मोदी जी ने कहा सुनो इधर आओ रघु, तो रघु ने बोला बताइए, एक काम करते हैं हमको नोट बंद करनी है। तो इन्होंने कहा भैया नोट बंद करने से हमारे हिंदुस्तान की जो लोअर निचले तबके की जनता है वो बहुत परेशान हो जाएगी। उससे क्या होगा कि उससे उनको लाइन में लगना पड़ेगा, उनके पास डिजिटल करेंसी इस्तेमाल करने का या डिजिटल प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने का अनुभव नहीं है। और मोदी जी ने जब इनके ऊपर प्रेशर बनाया तो इन्होंने कहा कि I do what I do, मैं छोड़ रहा हूं आपकी पदवी। रिजर्व बैंक के गवर्नर की पोस्ट को छोड़ दिया था रघुराम राजन ने। चलिए आगे चलते अगला प्रश्न बात करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह आता है, जम्मू कश्मीर के खाना बदोश को क्या बोलते हैं? भोटिया बोलते हैं, गद्दी चरवाहे बोलते हैं, शेरपा बोलते हैं या गुज्जर बकरवाल बोलते हैं? अरे भैया यहाँ पे कोई है गुज्जर की नहीं कि सब यहाँ पे शांत बैठने वाले हैं? तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर हमारे यहाँ पर, अब मैं गुज्जर बकरवाल से मुझको एक याद आता है, हमारे यहाँ पर मेरा रूम पार्टनर जो है वो गुज्जर थे, हैं। अब जानते हो हम लोग क्या करते हैं, घी कैसे खाते हैं, तो दाल या सब्जी होती है उसके ऊपर एक चम्मच घी डाल लेते हैं। लेकिन हमारे जो गुज्जर भाई और जाट भाई होते हैं ये पहले कटोरी में घी लेते हैं और उसके ऊपर से सब्जी डालते हैं। मतलब अलग ही लेवल का इनका जो है वो मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट खाने का जो कॉन्सेप्ट है वो होता है, और मुझे बड़ा पसंद आया और बड़ा ही शानदार व्यक्तित्व होता है इनका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुज्जर बकरवाल बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एक आसान सा क्वेश्चन आपके लिए, दुनिया में सबसे ज्यादा धातु तन्य या डक्टाइल मेटल आप किसको बोलेंगे जिसके एक ग्राम को आप कई किलोमीटर तक खींच सकते हैं? <clears throat> तो यहाँ पर आलोक बोल रहे हैं बेटा पढ़ाई कर लो तो तुमको मारेंगे बहुत आज हम, सही बता रहे हैं, और तुमको हम जानते हो क्या कर देंगे, यहाँ पे ब्लॉक कर देंगे, पढ़ाई पे ध्यान दो आलोक। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए सोना। सोना जो है यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सोने को सबसे ज्यादा डक्टाइल माना गया है, समझ रहे हो कि नहीं? अच्छा दोस्तों अगर मैं यहाँ पे तुमसे पूछूं हमारा सबसे ज्यादा विद्युत का चालक तत्व कौन सा है, विद्युत का चालक इस बार पूछा तो क्या जवाब देंगे बताओ भाई, कौन जवाब देगा? <coughs> यहाँ पर आ, सभी लोग बोले कि सर अगर आप विद्युत चालक की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा विद्युत चालक जो है वो चांदी होता है, चांदी जैसा सबसे ज्यादा चालक होता है। हमारा जो व्हाइट हाउस का नाम आपने सुना होगा ना, वहां के जो वायरिंग है वो चांदी के तारों से की गई है, समझ रहे हो कि नहीं? तो यहाँ पर हमारा सोना सबसे ज्यादा विद्युत तन्य होता है, मतलब धातु तन्य होता है, और इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी चांदी की होती है।
चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, हवा महल को सवाई जयसिंह सेकंड ने 1799 में कहां पर बनवाया था? सर का क्वेश्चन प्रीति सुना तुमने, सर ने क्या बोला कि सवाई जयसिंह ने, सवाई जयसिंह सेकंड ने हमारे हवा महल को किस जगह पर 1799 में बनवाया था? कितने क्वेश्चन हमने यहाँ पे करा दिए? सबसे पहले सवाई जयसिंह सेकंड ने बनवाया, 1799 में बनवाया, और ये यहाँ पर जयपुर जितने लोग बोल रहे हैं फिर ले गए, ले गए दिल वाले दुल्हनिया ले गए। यहाँ पर जयपुर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। भारत में न्याय प्रणाली में अदालतों को हमारे सबसे ऊपर रखा गया है। यार बच्चों वाला क्वेश्चन है, कौन निपटाएगा? यार बच्चों वाला क्वेश्चन है और अभी तक हम लोग 150 के ऊपर नहीं गए। जल्दी से 150 के ऊपर जितने भी हमारे छोटे भाई बहन हैं वो इस आंकड़े को लेके जाएंगे। जितने छोटे भाई बहन हैं उनको हमने बोला है जो साथ देते हैं। यहाँ भी अंता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए सर सुप्रीम कोर्ट वन टू का फोर, प्रिंस ने को हमें बताया सर अगर वन टू का फोर करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट हमको खींच के ले जाएगी। आर्टिकल नंबर वन टू के फोर में लिखा हुआ है, याद रखिएगा। और दोस्तों हमारे जो पचासवें नंबर के चीफ जस्टिस है, पचासवें नंबर के, उनका नाम है D Y Chandrachud. D Y Chandrachud के ऊपर टिक करके नंबर प्राप्त कर लेंगे, कर लेंगे भाई साहब। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरित व्यक्ति का नाम आपको टिक करके नंबर खींचना है। कितने लोग खींचने वाले मैं देखने वाला हूं, कितने लोग खींचने वाले हैं वो मैं देखने वाला हूं कि फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरित व्यक्ति कौन है। सारे हमारे SSC के जितने भी स्टूडेंट हैं वो इन सारे प्रश्नों को अगर नहीं लगा पा रहे तो भैया दिक्कत वाली बात है। Tipu Sultan, Tipu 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 is right answer. ये टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टम की संधि किसके साथ की थी? श्रीरंगपट्टम की संधि टीपू सुल्तान ने किसके साथ की थी? खुल करके जवाब देना है, खुल करके। सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टम की संधि हमारे किसने की थी? तो यहाँ पे बोलेगा सर टीपू सुल्तान और कौन था, तो उसके साथ का नाम आपको बताना है। स्थायी बंदोबस्त शुरू करने वाले आदित्य, रूना, हमारे किसको स्थायी बंदोबस्त को शुरू करने वाले लॉर्ड कार्नेवलिस जो थे वो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। लॉर्ड कार्नेवलिस के ऊपर टिक करके नंबर खींच लिया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, इनमें से कौन सिंधु से कोई संबंध नहीं है? सिंधु नदी से इसका कोई संबंध नहीं। आसान क्वेश्चन है ना भाई, क्यों राज? आसान क्वेश्चन है ना ये, हमारे सिंधु नदी से जिसका कोई संबंध नहीं है, अपना अलगी लेवल में ये नदी बहती है हमारे देश में। तो यहाँ पर धर्मेंद्र का मानना है, नितिन का मानना है, सुदीप्ता का मानना है, कौशिक का मानना है, रजिया का मानना है, है ना। सभी लोग बोले सर सही जवाब होना चाहिए गंगा। गंगा नदी की लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। भाई सही कर देना तुम लोग अगर गलत कर रहा हूं तो। 2525 किलोमीटर गंगा नदी की लंबाई है, देवप्रयाग में से ये निकलती है। याद रखिएगा यहां पर हमारा जो नेशनल हाईवे नंबर वन है, जो हमारे एग्जाम में पूछा गया था, वो गंगा नदी में हल्दिया से लेकर के कहां तक, आप यहां पर हल्दिया से लेकर के हुबली तक, सॉरी इलाहाबाद तक, प्रयागराज तक आप देखेंगे, ये हमारा नेशनल हाईवे नंबर वन है प्रयागराज तक। क्लियर भाई सब? सही है ना भाई? कोई दिक्कत तो नहीं है? कोई दिक्कत हो तो हमको बता देना सर, आप यहाँ पे सही कर लीजिए। अगला प्रश्न आपके सामने, ये कराया हुआ क्वेश्चन है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्तकर्ता का नाम आपको बताना है। भाई मैं हिंट दे दे रहा हूं, बाकी का तुम लोग देख लेना। 2008 के ओलंपिक में भैया ने, भैया जी ने पहली बार गोल्ड मेडल जिताया था इंडिविजुअल, पहली बार हमें व्यक्तिगत सोना दिलाया था। बताइए क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे सुदीप्ता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए, हमको आता है। <laughs> बिल्कुल सही जवाब चौथी। यहाँ पे हमारा क्या अभिनव बिंद्रा के ऊपर टिक करना है। देखो सब नंबर पा गए, हिंट सभी को पता हो गई। अगला प्रश्न आपके सामने, जल के साथ अभिक्रिया कौन करता है? जल के साथ, पानी के साथ अभिक्रिया किसकी करा दोगे तुम लोग? <laughs> ऑप्शन आपके सामने भैया, आपके सामने ऑप्शन है। <laughs> तो यहां पर जनता बोल रहे हैं सर सही जवाब होना चाहिए। अरे भैया ये हमने लिया, क्या हमने लिया कैल्शियम, देखो कैल्शियम लिया और ये हमने लिया पानी, क्या बन गया ये, क्या बन गया? चूने का पानी, चूने का पानी। भैया यही होना चाहिए क्या और कुछ लग रहा है आप लोगों को? सही है भैया, कैल्शियम यहाँ पर चूने का पानी हो गया। डेढ़ सौ लोग सपोर्ट करने के लिए आप सभी लोगों का बहुत तहे दिल से शुक्रिया। अब मैं आपको छोटा सा टारगेट दे रहा हूं, जितने भी छोटे बड़े अभी भाई बहन जुड़ रहे हैं तुरंत इसको 180 तक लेके जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, लठमार होली कहां पर होती है? लठमार होली जो है वो कहां पर होती है? प्रीति ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है, सर हमने खूब सुना है लठमार होली, ये हमारी बड़ी फेमस है, बरसाने वाली राधे, राधे राधे राधे, बरसाने वाली राधे। तो यहाँ पर लठमार होली का जो कॉन्सेप्ट है बड़ा ही मतलब यूपी का कल्चर बड़ा विभ्रांत है, वैसे तो हर जगह का है। यहाँ पर लठमार होली बरसाने की बड़ी फेमस है, यहाँ पर बरसाने राधा रानी का गांव, सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 300 कैचेस लेने वाले भारत के पहले विकेट कीपर का नाम खुल करके जवाब देना, खुल करके जवाब देना आपको। 300 कैच लेने वाले भारत के पहले विकेट कीपर, मुझे लग रहा है भाई विकेट कीपर तो एक ही है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, धोनी रिव्यू सिस्टम, डीआरएस के नाम से इसको जानते हैं। और यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर Mahendra Singh Dhoni, correct answer is Mahendra Singh Dhoni. अभी आपको बताना कि महेंद्र सिंह धोनी जी ने कब कब हमें वर्ल्ड कप जिताया, तो 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जिताया था? महेंद्र सिंह धोनी ने। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप यहां पर हमने जीता। 2011 का हमारा जो 50 ओवर वाला वर्ल्ड कप है धोनी ने। अभी तुम लोगों को जवाब देना है कि हम लोगों को जो हमारे जो चैंपियंस ट्रॉफी है ये तीनों टाइटल उठाने वाला एकमात्र खिलाड़ी है माही। माही। अब आपको पता है चैंपियंस ट्रॉफी इन्होंने कौन से साल में हमको जिताई थी, तो यहाँ पर चैंपियंस ट्रॉफी 2013 में, जरा खुल करके एक बार ताली बजा देंगे सभी लोग, 2013 में हमने चैंपियंस ट्रॉफी जीती थी। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए, शेर शाह सूरी का मकबरा कहां पर आपको दिखाई देगा? हुमायूं को यहां पर बिहार से ना केवल खदेड़ा बल्कि पूरे हमारे <laughs> भारत से खदेड़ दिया था यहां पर शेर शाह सूरी ने। मकबरा कहां पे है?
सही जवाब है, सही जवाब है सासाराम। <laughs> तो सासाराम में शेरशाह सूरी का मकबरा बना हुआ है। ये मकबरा कैसा है? तो ये जो मकबरा है ये हमारे झील पर बना हुआ शानदार मकबरा है। आपको याद रखना है सासाराम बिहार में है, ये झील के ऊपर बना हुआ शानदार मकबरा है। कुंभ का मेला आपको किस शहर से जुड़ा हुआ दिखाई देगा? मेरठ, उज्जैन, मथुरा या बनारस? सर का क्वेश्चन सबको समझ में आ गया? सर पूछ रहे कुंभ का मेला हमारे किस शहर में होता है? सर इलाहाबाद में सुने थे, इलाहाबाद प्रयागराज तो है ही नहीं, क्या टिक कर दे? तो भैया क्या टिक कर दे, अब तुम ही लोग बताओ यार, दुनिया तुम्हारे हाथ में है, बताओ। <laughs> तो जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर कुंभ का जो मेला है ये हमारे सिर्फ इलाहाबाद में नहीं, ये हमारे उज्जैन में, ये हमारे नासिक में, ये हमारे हरिद्वार में और प्रयागराज में तो लगता ही है। उज्जैन इज राइट आंसर. ये हमारा कितने सालों में लगता है? तो जितने सालों में बृहस्पति ग्रह हमारे सूर्य की परिक्रमा करता है, मतलब ग्यारह दशमलव कुछ हमारे साल में ये कुंभ का मेला शानदार तरीके से लगता है। अभी आपको बताना है, हाल में ही हिंदू मंदिर को पाकिस्तान सरकार ने राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया। खुल करके जवाब दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया है यहां पर किस मंदिर को पाकिस्तान सरकार ने? तो यहां पर हमारे शहनवाज शरीफ की सरकार चल रही है, इमरान खान जी की सरकार गिर गई और यहां पर अगर आप देखेंगे पंज तीर्थ को यहां पर पाकिस्तान ने राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया है। पंज तीर्थ सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, महिला एकल Indo Indonesia master badminton tournament 2019 की विजेता का नाम यहां पे बताना है। सर क्वेश्चन तो बहुत कठिन है, कोई बात नहीं, जरा देखें कितने लोग यहां पर दिमाग लगा सकते हैं। इंडोनेशिया मास्टर बैडमिंटन एग्जाम में बैठे हुए हैं, आ गया क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। छोड़ेंगे कितने लोग, कितने लोग निपटा के मानेंगे? जनता बोले सर साइना नेहवाल के ऊपर टिक करिए, कई लोग बोल रहे हैं सर पीवी सिंधु के ऊपर टिक करिए। भैया यहाँ पे जो सही जवाब है वो है साइना नेहवाल ने ये टूर्नामेंट को जीता था। थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा पीवी सिंधु से हम लोग जो है वो प्यार ज्यादा करने लग गए, लेकिन साइना नेहवाल की तूती उस समय बोल रही थी। वायुधारा मतलब एयरबोर्न डिजीज, हवा से फैलने वाली बीमारियां कौन सी हैं? कॉलरा, टाइफाइड, ट्यूबरकुलोसिस है, हमारी टीबी, नमोनिया और इन्फ्लुएंजा है, हमारे मौसा को मौसा, हमारे कॉमन कोल्ड कफ है, एड्स, टाइफाइड, निमोनिया। खुल के जवाब दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, हम बैठे हैं ना सही कराने के लिए। अरे हम बैठे हैं ना। तो यहाँ भी जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए। बहुत ध्यान से लोगों ने देखा और बोला कि सर हमारे जो टीबी है, नमोनिया है और भैया आजकल जो खून पिए पड़ा है इन्फ्लुएंजा। पहले जुकाम को लोग बोलते हैं भाई जुकाम है तुमको, हमारे टीचर हमको मार दिए थे एक बार, हमने <clears throat> पूछे कि स्कूल क्यों नहीं आए, हमने बोला जुकाम है।
यही नहीं, हमारे टीचरों का अत्याचार इतना ज्यादा था कि जुकाम को बीमारी नहीं समझते थे। उन्होंने कहा बे बीमारी जुकाम होती, चल बे मुर्गा बन जाए इधर आके। उसके बाद से जो मार पड़ती थी हमको, हमारी हालत खराब हो जाती थी। हम सभी स्टूडेंट की जो हाय है वो कोरोना सुनता रहा, कह रहा है कि आने दो बेटा, सब स्कूल कॉलेज गुरुद्वारा मंदिर मस्जिद सब बंद करवा देंगे। जुकाम को किसी भी दुश्मन को छोटा नहीं समझना चाहिए। इन्फ्लुएंजा एक ऐसी बीमारी है, देश के देश बंद हो गए, लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने अपनों को खो दिया। तो याद रखिए, दुश्मन हो या क्वेश्चन हो, बीमारी हो या कोई भी व्यक्ति हो, कभी उसको कम नहीं आंकना चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं? चलो भाई अगला क्वेश्चन बनाते सभी लोग। आपको बताना है कि जमींदारी सिस्टम में अपनी संपत्ति को हमारे अधिग्रहित करने के लिए जमींदारी प्रथा को किसने शुरू किया था या उसको क्या बोलते हैं? परमानेंट है, जागीरदारी है, रैतवाड़ी है या महलवारी है? तो दोस्तों कोई बात नहीं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है। जमींदारों को किस भू राजस्व प्रणाली के तहत सरकार को एक निश्चित राशि के भुगतान के अधीन अपनी संपत्ति हस्तांतरित करने का अधिकार दिया गया था? तो वो थी स्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था। किसने शुरू की थी? यहां पर मुझे लगभग 180 बच्चे जो हो चुके हैं उन सभी का जवाब चाहिए। ये जो प्रथा है इसकी शुरुआत किसने की थी? तो जनता खुल के जवाब दे रही है, सर इसकी शुरुआत जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस के ऊपर टिक करके नंबर प्राप्त करें। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, हमारे मंदिरों में जो सबसे ऊपर का हमारा जो व्यवस्था होती है, ऊपर का हिस्सा होता है, उसको आप किस नाम से जानेंगे? गोपुरम, मंडपम, प्रदक्षिणम या गर्भगृह? इसको आप किस नाम से जानेंगे? डरना नहीं है, डरना नहीं है, स्थापत्य कला का क्वेश्चन है, डरना बिल्कुल नहीं है। तो देखिए जो सबसे हमारा जहां पर प्रतिमा होती है भगवान की, उसको गर्भगृह बोलते हैं, सभी को पता है। अब उसके चारों तरफ का जो पार्ट होता है उसको प्रदक्षिणा पार्ट बोलते हैं। अब ये जो गोपुरम है, यहां पर <clears throat> गोपुरम जो होता है ये सबसे ऊंचा हिस्सा होता है, लेकिन पूछा तो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा क्या है, मैंने सबसे ऊंचा हिस्सा पढ़ दिया था। तो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा ग्रह गर्भगृह होता है, जहां पर भगवान की यहां पर क्या होती है, मूर्ति होती है। चलिए अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर ले आते हैं। भारत के इनमें से किस संरक्षित क्षेत्र में मानवीय हस्तक्षेप प्रतिबंधित है? मतलब इंसान जो है यहां पर सिर्फ अपने किसी प्रकार के शिकार का, किसी प्रकार के आखेट को नहीं कर सकता है। कौन सी वो जगह है? किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। जनता बोले सर नेशनल पार्क होना चाहिए, कई लोग बोले सर वेटलैंड होना चाहिए, यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कई लोग बोल रहे हैं। तो सही उत्तर है नेशनल पार्क में जितना भी काम है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये किया जाता है। हमारे इंडिया में जो सबसे ज्यादा नेशनल पार्क संरक्षित भूमि का राज्य है उसका नाम है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा हमारे जो नेशनल पार्क संरक्षित राज्य के तौर पे जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पे एक रिवर सिस्टम मतलब नदी तंत्र से क्वेश्चन है। जास्कर, हुंजा, निब्रा, जास्कर हुंजा निब्रा, ये तो यार वो जो ना है तुम्हारा कौन सा बाहुबली वाली लैंग्वेज लग रही है, है ना, वो जो बोलता था कालके जिस लैंग्वेज में, जास्कर हुंजा निब्रा किसकी सहायक नदियां हैं? तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, एक ऐसी नदी है जो यहाँ पे ऐसे बह रही है और इसके हमारे जो दाईं तरफ से आने वाली सहायक नदियां हैं इस तरीके से, जास्कर यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर हुंजा और निब्रा देखेंगे, यहाँ से रावी, यहाँ से हमारी सतलज, चिनाब, ये सब इसके इस तरफ से जुड़ती हैं। नाम अब आप लोगों को बताना है, मैंने आपको सिखा दिया है। यहाँ पे जनता बोली है सिंधु नदी के ऊपर टिक करने वाले जितने भी स्टूडेंट हैं सर उनको नंबर प्राप्त करवाइए, जवाब उनका सही है, सिंधु नदी सही जवाब है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, 2019 में हमारा जब गणतंत्र दिवस हुआ था, क्योंकि इस बार फिर से होने वाला है, तो 2019 के गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि के तौर पर कौन आए थे? साउथ अफ्रीका के, श्रीलंका के, जापान के या नेपाल के राष्ट्र अध्यक्ष? क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर जनता ने फिर से खुल करके जवाब दे दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर नेपाल के होना चाहिए वो गलत हो गए। सही जवाब यहाँ पर क्या है? <clears throat> सही जवाब यहाँ पे जितने लोग बोले सर साउथ अफ्रीका, वो बिल्कुल सही जवाब है, साउथ अफ्रीका के अध्यक्ष यहाँ पे आए थे, ठीक है, South Africa is right answer. Plastic के गर्म होने पर आसानी से विकृत होने वाली प्लास्टिक, जैसे कि आपने क्या किया, आपने कोई प्लास्टिक की बोतल ली, आपने उसको गर्म किया, खत्म हो गई, तो आ, जो आसानी से डिफॉर्म हो जाती है उस प्लास्टिक को क्या बोलते हैं? जैसे प्लास्टिक की बोतल्स, आप सभी लोगों ने मुझे यहाँ पे जानकारी दी, तो जनता बोली है सर ऐसी प्लास्टिक को हम लोग बोलते हैं थर्मो थर्मोप्लास्टिक। बहुत सारे स्टूडेंट बोले सर थर्मोप्लास्टिक होना चाहिए, बहुत सारे लोग थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की तरफ जा रहे हैं, तो भैया थर्मोप्लास्टिक यहां पर आप देखेंगे। लेकिन कुछ ऐसी प्लास्टिक होती है जिनको गर्म करने पर वो आसानी से विकृत नहीं होती हैं, जैसे तुम्हारे घरों में जो स्विचेस लगे हुए हैं ना, जो इलेक्ट्रिक बोर्ड पे, उनको हम लोग बोलते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। और इसका उदाहरण क्या है? बैकेलाइट। बैकेलाइट जो है ये हमारे स्विचेस बने होते हैं बैकेलाइट के, किसके बने होते हैं? बैकेलाइट के बने होते हैं। और याद रखना थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। अब तुमसे पूछा गया, यहां पर बड़े ध्यान सुनिएगा, बैकेलाइट को बनाने में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो यहां पर फॉर्मेल्डिहाइड का इस्तेमाल, HCHO, इसको फॉर्मेल्डिहाइड बोलते हैं, इसका बहुलीकरण करा करके बैकेलाइट मिलता है। कई सारे जो साइंस के स्टूडेंट होंगे वो जानते होंगे, जिनको नहीं पता याद रखिएगा, थर्मोसेटिंग का एग्जाम्पल बैकेलाइट है और यह फॉर्मल्डिहाइड के हमारे बहुलीकरण से प्राप्त होता है, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर प्रेरी से संबंधित है, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। आपको प्रेरी जो है ये घास के मैदान के बारे में बताना है। यहाँ पर लू लू नाम की हवा चलती है, यहाँ पर बहुत बारिश होती है, ये नॉर्थ साइड में विंड वॉरियर है या ये हमारे अत्यधिक तापमान में महाद्वीप प्रकार की जलवायु है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं प्रेरी घास के मैदान है, सबसे पहले तो याद रखना है प्रेरी जो है वो घास के मैदान है। कहां पर होते हैं? अमेरिका में ये हमारे पाए जाते हैं और ये हमारे कॉन्टिनेंटल टाइप के हमारे मैदान में जहां पर अत्यधिक तापमान होता है वहां पर ये देखने को मिलेगा प्रेरी घास के मैदान। सही है भाई साहब, सही है, सभी को पता था ये। तो प्रेरी घास के मैदान नॉर्थ अमेरिका में आपको देखने को मिलेंगे।
दो न्यायालयों के बीच में अगर कोई हमारे दो राज्यों के बीच में कोई विवाद हो गया, जैसे आज मैं सुबह पढ़ा रहा था कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में विवाद, अभी आपको बताना है इस विवाद को रिजॉल्व करने का जो अधिकार है सुप्रीम कोर्ट का, उसको आप किस नाम से जानेंगे? खुल के जवाब दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, खुल के जवाब देना है भाई। इस विवाद जो हमारे निपटारा करेगा उसको आप किस नाम से जानेंगे? तो जनता ने फिर से जवाब दे दिया कि सर सही उत्तर होना चाहिए और सहमत हूं आपकी बात से। सर इसका सही जवाब है हमारा ऑप्शन नंबर चार, original jurisdiction article number 131 के तहत आता है, सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, <laughs> अगर हम पानी में कुछ नमक मिला दें, अगर हम पानी में कुछ नमक मिला दें तो उसके क्वथनांक और हिमनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? क्वथनांक और हिमनांक दोनों में डिक्रीमेंट आ जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। बॉइलिंग पॉइंट तो बढ़ेगा लेकिन हमारा जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो कम हो जाएगा। फिर उल्टा लिखा हुआ है, हमारा बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा लेकिन फ्रीजिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। अगर मैंने नमक मिला दिया पानी में तो क्या होगा? प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन खुल के जवाब देना है, तीन चार बच्चे जो शांत बैठे हैं प्लीज पार्टिसिपेट करें। यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है, सर सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी की तरफ कई सारे लोग जा रहे हैं, कई लोग ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं। सही उत्तर क्या होना चाहिए, जवाब देना सभी को। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए हमारा ऑप्शन नंबर ए, दोनों में कमी आ जाएगी, दोनों में कमी हो जाएगी। भाई साहब याद रखना हमारा बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट दोनों कम हो जाएगा। बहुत कम लोगों ने जवाब दिया है लेकिन एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, मैं नहीं बताऊंगा बार बार। अगला प्रश्न आपके सामने, स्पेशल इकोनॉमिक जोन ये हमारे सरकार के द्वारा चालू किया गया, किसको आकर्षित करने के लिए इनिशिएटिव है? पारंपरिक कारीगर है, सहकारी कंपनियां हैं, विदेशी कंपनियां हैं या स्थानीय कंपनियां। दोस्तों यही ऐसे ही प्रश्न आएंगे, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चे छोड़ने लगते हैं कि सर ये क्वेश्चन हमको टफ लग रहा है, लेकिन एग्जाम में क्या करोगे, छोड़ के भाग जाओगे एग्जाम में। तो यहां पर याद रखिए सही उत्तर हो जाएगा फॉरेन कंपनीज को अट्रैक्ट करने के लिए ये कॉन्सेप्ट आया था। और हमारे यहाँ का जो पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उसका नाम था <clears throat> Kandla port. Kandla port जो है यह हमारा पहला स्पेशल इकोनॉमिक जोन के तौर पर चुना गया हमारा जगह थी। अगला प्रश्न आपको बताना है, बीपी मंडल जो आयोग है, मैंने आपको पिछले बार पूछा था जो बीपी मंडल आयोग, ये मंडल जो थे ये हमारे मुख्यमंत्री भी थे और ये हमारे आयोग के अध्यक्ष थे। ये किस लिए बनाया गया था? हमारे ओबीसी को, हमारे एसटी के लिए, एससी के लिए, रूरल महिलाओं के लिए या बैकवर्ड क्लास के लिए। तो भैया यहां पर आप सभी लोग देखेंगे जो मंडल का कमंडल था जो कि हमारे जनता दल पार्टी के द्वारा गठित किया गया था, ये हमारे बैकवर्ड क्लास के लिए बनाया गया था कि किनको यहां पर इसमें आरक्षण मिलना चाहिए, किनको आगे लाने के लिए काम करना चाहिए, आप यहां पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न आपको बताना है, मायोपिया को ठीक करने के लिए कौन से लेंस का इस्तेमाल करेंगे? पहले तो मायोपिया के बारे में जानकारी होनी चाहिए, अब इसको ठीक करने के लिए किस लेंस का इस्तेमाल करेंगे यह भी जवाब देना है आपको।
तो जनता का जवाब यहाँ पे बहुत खुल के आ रहा है, सर मायोपिया को ठीक करना है अगर आपको, तो आपको लगाना पड़ेगा एक लेंस जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्केव या अवतलाकार लेंस। कॉन्केव या अवतलाकार लेंस के ऊपर अगर हमने यहाँ पर सभी ने टिक कर दिया तो सही जवाब हो जाएगा कॉन्केव लेंस का इस्तेमाल करिए। मायोपिया का मतलब होता है हमारा निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष, नाम है निकट दृष्टि दोष, लेकिन दिखाई नहीं देती हैं दूर की चीजें, दूर की चीजें धुंधली दिखाई देती हैं। क्यों इसको निकट दृष्टि दोष बोला गया? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा लेंस है वो निकट में आ जाता है, पास में आ जाता है, इसकी वजह से इसको हम लोग निकट दृष्टि दोष या शॉर्ट साइडनेस के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आसान क्वेश्चन है, अब यहाँ पे जवाब देना है कि भारत में बाजार नियामक उपायों को कौन हमारे रेगुलेट करता है। दोस्तों अब हम लोग को 200 के ऊपर अभी तक चले जाना चाहिए था, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से आप लोगों ने यहाँ पर जो है वो सपोर्ट नहीं किया। लेकिन अब यहाँ पे मैं आप लोगों से बोलूंगा जल्दी से 200 के ऊपर आंकड़े को लेकर चलते हैं मजेदार तरीके से। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी जितने बच्चे बोल रहे हैं जवाब सही दे रहे हैं, सारे जितने भी हमारे छोटे भाई बहन हैं सभी का जवाब अलाउद्दीन खिलजी है, सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पर कैपिटा इनकम का दूसरा नाम क्या होता है? खुल के जवाब दीजिए। सिर्फ 20 बच्चों की कमी है 200 के ऊपर जाने में। <laughs> हमारे प्रति व्यक्ति आय का दूसरा नाम क्या होता है? तो जनता ने फिर से जवाब दिया सर हमारा जो पर कैपिटा इनकम है इसको हम लोग बोलते हैं टोटल पॉपुलेशन। टोटल पॉपुलेशन मतलब जितनी हमारे देश की पॉपुलेशन है उसको टोटल हमारे इनकम से डिवाइड कर देते हैं तो हमारी क्या बन जाती है, हमारी पर कैपिटा इनकम। यही तो एवरेज निकालने का फॉर्मूला है, यही तो एवरेज निकालने का फॉर्मूला है बाबू लोगों, सही उत्तर हो जाएगा। आपको बताना है भारत में द्वैत प्रणाली की शुरुआत मतलब डायर्ची सिस्टम की शुरुआत कौन से वर्ष में की गई? 35 में, 9 में, 47 में, 19 में। खुल के जवाब दीजिए। <laughs> डायर्ची सिस्टम की शुरुआत कब की गई? तो फिर से लोगों का जवाब आना शुरू हो गया है। सर देखो ये आने वाला क्वेश्चन है और यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा 1919 में। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मोंटे सॉरी इसी को हम लोग बोलते हैं Montagu Chelmsford reform. Montagu Chelmsford reform के रूप में इसको जाना जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, रियो ओलंपिक में दीपा कर्माकर किस रूप में जाने वाली हमारी सबसे खतरनाक वोल्ट थी? दीपा कर्माकर ने यहां पर शानदार प्रदर्शन किया था। आपको बताना कि किस रूप में इनका जो हमारा जिम्नास्ट था किस रूप में जानते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे जनता परेशान नहीं होना है, जैसे कि यहाँ पर लोग बोले हैं सर इसको हम लोग बोलते हैं क्या, पोडुनोवा, प्रोडुनोवा के रूप में इनको जानते हैं। रियो ओलंपिक में भारत में मेडलिस्ट के तौर पर इनको चुना गया था, सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, आपको बताना है कि नेफ्थलीन की गोलियां कुछ दिनों के बाद गायब हो जाती है। नहीं, चौथे नंबर पे थी ना दीपा कर्माकर, है ना? हाँ, साक्षी मलिक और हमारे किनको मिला हुआ था, हमारे <laughs> पीवी सिंधु को मेडल मिला था, ये चौथे नंबर पे थी, मेडल से चूक गई थी। आपको पता है कि जो नेफ्थलीन की गोलियां हैं ये किस वजह से गायब हो जाती है? तो जनता यहां पर बोली है सर सब्लिमेशन मतलब ऊर्ध्वपातन की वजह से नेफ्थलीन की गोलियां कुछ दिनों में गायब हो जाती हैं। जैसे कपूर जो है उसमें ऊर्ध्वपातन होता है, ऊर्ध्वपातन का मतलब ठोस से वाष्प में बदलना, मतलब वाटर में या हमारे लिक्विड में बदलने वाला जो प्रोसेस है वो गायब हो जाता है।
आपको बताना है भारतीय नौसेना के द्वारा हाल में ही जो सबसे बड़ा एक्सरसाइज किया गया उसका नाम क्या है? यहां पर सरपेंट है, हॉक है, स्क्यू है या सी विगिल है। भारतीय सेना में सबसे बड़े एक्सरसाइज में जो पार्टिसिपेट किया था उसका नाम क्या है? तो जनता का जवाब आना शुरू हो चुका है कि सर सही उत्तर होना चाहिए और, और आप सभी लोगों से मैं बिल्कुल सहमत हूं। यहां पर जो सही जवाब होना चाहिए वह है हमारा ऑप्शन नंबर फोर, सी विगिल के ऊपर आपको यहां पर टिक करके नंबर शानदार तरीके से प्राप्त करने हैं, है ना। सी विगिल के ऊपर टिक करना है, नंबर आपको यहां पर मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने, करो या मरो भारत के किस प्रसिद्ध आंदोलन का नारा था? डू और डाई भारत के किस आंदोलन का सुप्रसिद्ध नारा था? जल्दी से जवाब देना है सारे स्टूडेंट जितने भी लोग हैं सारे लोगों को। तो यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है sir quit India movement Bharat छोड़ो आंदोलन का हिस्सा था, <clears throat> 1942 में यह हुआ था। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आप किसको सम्मिलित नहीं देखेंगे? भैया जी कहाँ है सारे के सारे लोग, क्या करना चाहते हो तुम लोग जिंदगी में? तो जनता का जवाब आना शुरू हो चुका है सर अहमदाबाद जो है यहाँ पर पहला शहर था, <clears throat> ठीक है, यहाँ पे जो अहमदाबाद है ये पहले शहर के रूप में आपका देखा जाता है, यूनेस्को हेरिटेज में इसको सम्मिलित किया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट जाता है। कौन से साल में सम्मिलित किया गया था कौन बताएगा? तो 2017 में अहमदाबाद को सम्मिलित किया गया था और 2019 में जयपुर को सम्मिलित किया गया। तो अहमदाबाद और जयपुर ये दोनों ऐसे शहर हैं जिनको यूनेस्को ने अपने हेरिटेज साइट में सम्मिलित किया हुआ है। चलिए अगला प्रश्न सारे लोग यहाँ पे देखेंगे, डोडा बेट्टा इनमें से किस पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है? डोडा बेट्टा चंदन किसका सर्वोच्च शिखर है? देखो कभी कभी क्या होता है ना कि प्रैक्टिस करवाने के लिए ये हमारा यूट्यूब प्लेटफॉर्म अगर देखें तो प्रैक्टिस के लिए मेन होता है। आपको पढ़ना है तो आपको कोचिंग में एडमिशन लेना पड़ेगा जो कि बहुत नॉमिनल है चंदन। तो यहाँ पर नीलगिरी जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है, नीलगिरी का सबसे ऊंचा पर्वत डोडा बेट्टा है। मानव अधिकार के बारे में कौन सा हमारा स्टेटमेंट सही है? यहाँ पे 10 सदस्य होते हैं, इनकी शक्तियां केवल सिफारिश करने की होती है। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और सर्वोच्च न्यायालय के अध्यक्ष जो है इसके हमारे जो है वो हेड होते हैं। तो यहाँ पर जो सा कथन केवल सही है वो अगर आप देखेंगे तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर केवल दो। यहाँ पर हमारे जो सदस्यों की संख्या होती है वो सात होती है, हेडक्वार्टर दिल्ली में है और सुप्रीम कोर्ट के जज इसके हेड नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, किंग खालिद जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये आपको किस देश में दिखाई देगा? किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको किस देश में दिखाई देगा? सीरिया में, इराक में, बहरीन में या सऊदी अरबिया में? तो जनता का जवाब आने लग गया है सर किंग खालिद एयरपोर्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये आपको सऊदी अरब का शानदार स्टेडियम दिखाई देगा और ये one of the best stadium भी दिखाई देगा। अगला दोस्तों आप लोगों को बताना है जीवन स्तर का अगर मापदंड की बात करें कि भैया यहाँ पर जो जीवन स्तर है उसके मापदंड के लिए कौन सा हमारा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है? इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, पॉवर्टी रेशियो है, नेशनल इनकम है या पर कैपिटा इनकम है, जीवन स्तर को जो हमारे निर्धारित करता है।
तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा पर कैपिटा इनकम हमारे जीवन स्तर को निर्धारित करता है। जितनी जिस देश की पर कैपिटा इनकम ज्यादा होती है वहां का हमारा लाइफ स्टाइल उतना अच्छा बोला जाता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, देश के बीच में तेजी से हो रहे एकीकरण को, या जिसको हम लोग इंटीग्रेशन बोलते हैं कि भैया हमारे देश से दूसरे देश में ट्रेड करना बड़ा आसान है, इसको क्या बोला जाता है? चाइना से माल मंगाना है ना, कोरिया से माल मंगाना आसान हो गया, इस चीज को हमारे यहाँ पर इकोनॉमिक्स में क्या बोलते हैं? ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन या प्राइवेटाइजेशन। तो जनता का जवाब आना शुरू हो चुका है। सर इसको हम लोग ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। मॉडर्नाइजेशन की अगर हम लोग बात करते हैं, ये हमारे चीजों को मॉडर्न करना, नई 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 टेक्नोलॉजी को सीखना यहां पर बोला जाता है। अगला प्रश्न आपको बताना, डबल फॉल्ट का प्रयोग आप कौन से स्पोर्ट्स में देखेंगे? वॉलीबॉल है, टेनिस है, स्नूकर है या कबड्डी है? डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग आप किस प्रकार के खेला में देखेंगे? <clears throat> तो यहाँ पे फिर से लोगों का जवाब आना शुरू हो चुका है। सर डबल फॉल्ट जो है ये हमारे टेनिस का शानदार टूर्नामेंट होता है जहां पर आप डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, फिलिंग द ब्लैंक्स व्यापक रूप से ईंधन के प्रयोग में किया जाता है, जिसमें हमारे सीएनजी एक, सॉरी, हमारे सीएनजी एक प्रमुख घटन है, सीएनजी का एक प्रमुख घटक है। मैंने कई बार बताया भाई, सीएनजी हो गया, हमारे एलएनजी हो गया, हमारे पीएनजी हो गया, इसका मुख्य घटक कौन सा होता है? जब भी नेचुरल गैस आ जाएगा <clears throat> हमारे जब भी नेचुरल गैस आ जाएगा उसमें हमारे मीथेन गैस का प्रयोग जो है वो शानदार तरीके से किया जाएगा। मीथेन गैस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और हमारे जो कई लोग ब्यूटेन बोल रहे थे, इसका प्रयोग एलपीजी में किया जाता है। लिक्विडफाइड पेट्रोलियम गैस में आप एलपीजी का इस्तेमाल देख सकते हैं। अगला प्रश्न आपको बताना, भारत का पहला हमारे भौगोलिक संकेतक या ज्योग्राफिकल इंडिकेशन में आप किसका नाम टिक करेंगे? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन में सबसे पहला नाम आपको टिक करना है कौन सा था? तो यहाँ पे जनता बोली है सर हमारा जो दार्जिलिंग की चाय है, है ना, चाय सुबह की शुरुआत जैसे चाय से होती है उसी तरीके से हमारे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की शुरुआत भी चाय से हुई। तो यहाँ पर चार नंबर जितने लोग बोले जवाब सही है। <coughs> 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी को कहां पर ठोका था? <coughs> बाबर ने इब्राहिम लोदी को कहां पर हराया था? यह प्रश्न आप लोगों से पूछना चाहता हूं, जवाब आपको देना है। डेंजरस ऑब्वियस सी बात है, इनफ्लेबल होती है तो डेंजरस तो होगी, है ना। तो यहाँ पर जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए पानीपत। याद रखिएगा जो भी चीज आपको फायदा पहुंचा रही है वो डेंजरस होगी। इलेक्ट्रिसिटी से बड़ा फायदा है, बहुत डेंजर है, है ना, आग से बहुत फायदा है, डेंजरस है। तो जो भी चीज आपको फायदा पहुंचा रही है उसका दुष्परिणाम जरूर होगा। परिणाम और दुष्परिणाम किसी भी के दो अंग होते हैं, है ना। हर इंसान के अंदर, हर प्राकृतिक चीज के अंदर दोनों पार्ट होते हैं, ना ही या कोई राम है और ना ही कोई रावण है, सबके अंदर राम और रावण होते हैं। अब उसको ये हाँ ये चयन करना होता है कि वो राम बनना चाहता है कि रावण बनना चाहता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने क्या है? हाँ, कामुक मूर्तियों की वास्तुकला के लिए नागरा स्टाइल में जो बनाया गया मंदिर है वो कौन सा है?
सभी को यहाँ पे जवाब देना है। सर ये हमारे छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। इसको चौदहवीं शताब्दी में हमारे बनाया गया था और यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा है ना एडल्ट टाइप की चीजें होंगी, आप यहाँ पर जाकर देख सकते हो। यूनेस्को हेरिटेज में शामिल किया गया खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में, देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका में जो शीतोष्ण घास के मैदान पाए जाते हैं बच्चों, उसको क्या बोलेंगे? दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान डाउन्स हैं, प्रेरीज हैं, पंपास हैं या वेल्ड्स हैं। सर ने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, खुल के जवाब देना है। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर इनको पंपास के नाम से, कई लोग बोल रहे हैं सर डोन्स के नाम से, तो यहाँ पर वेल्ड्स के नाम से इनको जाना जाता है। डाउन्स कहाँ पे होता है? तो सर ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स होता है, खुलकर के आपने जवाब दिया। प्रेरी सर अभी आपने बताया था कि अमेरिका में होता है। पंपास कहाँ पे होता है? तो साउथ अमेरिका में होता है। खुल के जवाब देने वाले बच्चों को यहाँ पर तहे दिल से सम्मानित करना चाहूंगा। दोस्तों आपको बताना है कि लॉरियंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स के लिए इनमें से किस खिलाड़ी का नाम आप चुनना चाहेंगे जिनको कभी नामित किया गया? और आ, हमारे अबेरनर चटर्जी हैं यहाँ पे, उसके बाद से पंकज आडवाणी है, उसके बाद से दुती चंद्र है या विघ्नेश फोगाट है। जल्दी खुल के जवाब दीजिए सारे स्टूडेंट। तो यहाँ पे जनता बोली है सर पंकज आडवाणी की तरफ टिक करिए, अपना नाम यहाँ पे आप <laughs> टिक कराना चाहेंगे, गलत है। विघ्नेश फोगट जी को यहाँ पर किया गया था, फोगट बहने यहाँ पर। नहीं भाई SC thank you sir नहीं बोलना है, कृष्णों को बनाना जरूर है। हाँ आज मोदी जी की माँ का निधन हो गया, बहुत ही मतलब सुबह सुबह हमने इस न्यूज़ को देखा। और पेले जी का भी, जो हमारे ब्राजील के बहुत बड़े फुटबॉलर थे, उनका भी निधन हो गया। तो ये दोनों खबरें आज के हमारी सुर्खियां बनी और आप लोग इसके ऊपर और भी बातें करेंगे। यहाँ पे आपको बताना है उत्परिवर्तन शब्द मुख्य रूप से किससे संवर्धित है? म्यूटेशन, भाई साहब सुना है ना? अरे भैया हमने खूब सुना है इस बार, बी ए फाइव का म्यूटेशन बन के आ गया बी एफ, बी एफ सेवन। अरे भैया परेशान कर मारा है, चचा ने परेशान कर मारा है। ये क्या होता है भैया? ये होता है हमारा अनुवांशिक जो मिस्टेक होती, करेक्शन नहीं, यहाँ पर जो मिस्टेक होती है उसमें कोई परिवर्तन आ गया और वो कैसा है, मिस्टेकली आया है ना, मिस्टेक, तभी तो वो खतरनाक होता है। करेक्शन होगा तो सही थोड़ी, खतरनाक थोड़ी ना होगा, करेक्शन होगा तो अच्छा हो जाएगा, अरे भैया हमने इसको करेक्ट कर लिया। गलती और इंसान के ऊपर बड़ी भारी पड़ रही है, समझ रहे हो कि नहीं? इंसान अपने आप को समझता था अरे यार हम बहुत बड़े सहिंसा हैं, हम हर चीज को रोक सकते हैं। भगवान ने कहा बे सुनो, ऊपर वाले ने बोला, कई लोग उसको भगवान बोलते, कई लोग अल्लाह बोलते, कई लोग जीसस बोलते, तो ऊपर वाले ने नेचुरल पावर ने कहा कि अबे तुम अपनी औकात में रहो, इंसान हो, कितनी भी टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ जाओ, लेकिन नेचर से आगे अगर बढ़ने की कोशिश की रगड़ के रख देंगे। चाइना अपने आप को बोलता है हम बहुत बड़े टेक्नोलॉजी वाले, आज जूझ रहा है जितने भी बड़े देश हैं। इसीलिए नेचर का सम्मान करना अगर इंसान ने नहीं सीखा तो इंसान ही इस धरती को खत्म कर देगा, और ये लिखित बात है। लेकिन इंसान को समझना ही नहीं है, वो तो बकलोल बने घूम रहा है, उसको तो लग रहा है कि हम सबसे बड़े सहिंसा हैं, हम हमसे ऊपर कोई है ही नहीं, कोई नेचुरल पावर नहीं है, हम सब देख लेंगे, हम वैक्सीन बना लेंगे, हम ढिकाना कर लेंगे। अबे भैया ऐसा काम करो कि इंसानियत जो है वो जिंदा रहे, नहीं तो भैया है ना, ध्यान रखना, हम इसके आरे इसके बाद कुछ नहीं कह सकते। अगला प्रश्न आपके सामने, 2018 में जो पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था इसको किसने ठोका था? बेल्जियम, न्यूजीलैंड, अर्जेंटीना या पाकिस्तान? चलिए यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, ये बेल्जियम ने जीता था। पाकिस्तान को कौन जीता है? रे भोला, पाकिस्तान को अगर जीता भी होता ना तो हम ये क्वेश्चन कराते ही नहीं। तो बेल्जियम ने इसको जीता था, याद रखिएगा। इस बार का जो हॉकी वर्ल्ड कप है बेटा खुल करके जवाब दो, कहां पर होने वाला है? इस बार का हॉकी वर्ल्ड कप उड़ीसा में खुल करके होने वाला है, याद रखिएगा शानदार तरीके से। अगला प्रश्न आपके सामने, पंचायती राज व्यवस्था आपको किस साल और किस वर्ष में आप देखेंगे? सभी बच्चों को कोशिश करना है और हम यहाँ पे आप लोगों से एक इल्तिजा करना चाहते हैं कि 9 बजे तक हम लोग 250 के ऊपर चले जाते हैं। जितने हमारे नए बच्चे हैं ना, सिर्फ वही उस आंकड़े को 9 बच्चों की जरूरत है, 250 के ऊपर लेके जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए। हमारे यहाँ पर जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है और चौहत्तरवां, यह हमारे देश में शेड्यूल नंबर किसको, शेड्यूल नंबर 11 को पंचायती राज, पार्ट नंबर 9 में पंचायती राज, आर्टिकल नंबर अगर देखेंगे तो 243 ए से लेकर के 243 ओ तक में पंचायती राज के बारे में शानदार तरीके से ठोका गया है, जनता ने जवाब दे दिया। अगला प्रश्न आपको बताना है, आईयूसीएन में जो हमारे लुप्त पाए प्रजाति है, मतलब इंडेंजर्ड डिजीज है या इंडेंजर्ड जो स्पीसीज है, उनको आप क्या बोलेंगे? ब्लू लिस्ट है, ग्रीन लिस्ट है, रेड लिस्ट है या ब्लैक लिस्ट है? खुल के जवाब देना है। तीन बच्चे जो शांत बैठे वो भी जवाब दें। बहुत आसान है, रेड लिस्ट है। International Union for Conservation of Nature, headquarter जल्दी से खुल के जवाब दीजिए। हेडक्वार्टर का नाम कौन बताएगा? हेडक्वार्टर का नाम कौन बताएगा? सारे बच्चे लाइन में खड़े होकर बताएंगे, चिल्ला दो एकदम, लाइन से खड़े होकर चिल्ला दो, जैसे कि तुम लोग किसी टीचर का जो है उपनाम चिल्लाते हैं। आपको बताना क्या होना चाहिए। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोली है सर ग्लैंड के ऊपर टिक करिए, जो होगा देखा जाएगा। तो ग्लैंड के ऊपर जितने लोग टिक कर रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएंगे। ये 1948 में, 1978 में, 48 में, 1948 में, 1948 में इसको बनाया गया था। ब्रूनो ओविले इसके क्या हैं, प्रमुख है। ब्रूनो आविले जो है वो इसके प्रमुख है। 1948 में इसको बनाया गया था और आपको याद रखना है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। अगले प्रश्न की तरफ सबको खुल के जवाब देना है। आपको यहां पर बताना है सिजदा और पैबोज यहां पर आप किस सम्राट के द्वारा चालू किया गया बोलेंगे। सिजदा और पैबोज जो है ये किसने चालू किया था? भाई साहब 250 बोला था, यहाँ पे तो 20 बच्चे कम हो गए। अरे बताइए गणेश कैसे काम चलेगा? SSC GD का पेपर आ गया है, हैं? यहाँ जनता बोली सर बलवन होना चाहिए, बलवन की तरफ टिक करेंगे, सही जवाब हो जाएगा। ये अपने आप को किंगशिप थ्योरी के जनक के तौर पे जानते हैं, kingship theory is right answer. अगला प्रश्न आपको बताना है, बांग्लादेश में स्थापित एक माइक्रो फाइनेंस बैंक जो कि हमारे छोटे मोटे ऋण को देने के लिए जाना जाता है, रिजर्व बैंक है, फेडरल बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक है या ग्रामीण बैंक है? जवाब आपको खुल के देना है, क्या होना चाहिए।
क्या होना चाहिए? तो जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। सर यहाँ पर ग्रामीण बैंक की तरफ आप टिक करेंगे, बांग्लादेश में स्थापित किया गया था। आपको बताना है इनमें से 2030 में हमारा कौन सा लक्ष्य नहीं रखा गया है? 2030 में कौन सा लक्ष्य नहीं रखा गया है? लैंगिक समानता, मतलब जो हमारे स्त्री पुरुष के बीच में जो हमारा समानता उसको समान करना, जीरो हंगर, यहाँ पर अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण, अंतरिक्ष अनुसंधान, कौन हमारा नहीं है? तो दोस्तों हम याद याद रखेंगे सस्टेनेबल गोल जो कि 17 अलग अलग विषयों पर, कितने? 17 विषयों पर हमारा सतत विकास कार्यक्रम आधारित है। हमारा फिनलैंड इसको अचीव करने में जो है, फिनलैंड इसको अचीव करने पे नंबर एक पर है, हमारी रैंक जरा पीछे है, 121वें नंबर पर इंडिया की रैंक है। ये जो 17 विषय हैं जिसमें हमारे मुख्य जो विषय आ जाते हैं जैसे लैंगिक समानता, जीरो हंगर, ये हमारे हेल्थ हो गया, लेकिन स्पेस की अभी कोई बात नहीं की गई कि हमको पहले इनके ऊपर कंट्रोल करना है। खाए का रोटी मिल जाए, पैरा के कपड़ा मिल जाए और रहने को घर मिल जाए, ये चीजों के ऊपर काम करना है। अभी स्पेस अगर थोड़ा पीछे भी हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या होता है कि भैया इसके लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट बनाए जाते हैं, high department, high welfare department, how welfare department. Welfare department के चेयरमैन के पास तो रहने के लिए पहले एक छोटा सा घर होता है, लेकिन जब वो डिपार्टमेंट बनता है उसके तीन साल के बाद उसके पास तीन ठो घर हो जाते हैं। पहले उसके पास जो है वो एक एकड़ खेत होता है, जैसे वो डिपार्टमेंट बनता है उसके बाद उसके पास बीस एकड़ खेत हो जाते हैं। जैसे उसके पास पहले साइकिल होती है, अगर ये डिपार्टमेंट बनता है तो उसके पास चार वो बुलेरो हो जाती है। यहाँ पर लोगों के विकास से ज्यादा यहाँ पर लोग अपना विकास कर रहे हैं। कैसे पार होगा ये सारी चीजें जब तक यहाँ पर भ्रष्टाचार रहेगा? इंसान को यह समझ में नहीं आएगा कि इंसान जो है यहाँ पर चंद दिनों का मेहमान है, यहाँ पर कुछ ऐसा काम करो कि इंसानियत कायम रहे। लेकिन समझ में नहीं आता है। अरे भैया बोलो हमने गलत बोला, कई लोग बोलेंगे सर आप गलत बोल रहे हैं, हम गलत बोल रहे हैं भाई साहब, तो बोल दीजिएगा। तो ये सत्रह विषयों के ऊपर हमने बनाया था और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करिएगा जरूर। <clears throat> देखिए कई लोग यहाँ पे बोले सर आप गलत बोल रहे हैं। यहाँ पे आपको पता है हवा की आर्द्रता को कौन मापता है? <clears throat> अगर मैं हवा की आर्द्रता की बात करूं तो उसको कौन मापता है? <clears throat> तो यहाँ पर जनता ने बोलना शुरू कर दिया है सर हमारे ह्यूमिडिटी ऑफ एयर को जो मापता है उसको हम बोलते हैं हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर है ना, हाइग्रोमीटर के नाम से उसको जानते हैं। घरेलू कचरे को रिसाइकलिंग करने की जो उत्कृष्ट क्षमता होती है, मतलब रिसाइकलिंग मतलब वापस से उसको बनाने की, वो कौन सा होता है? वनस्पति कचरा है, धातु है, प्लास्टिक है या रबड़ है? किस घरेलू कचरे को रिसाइकिल करने की क्षमता होती है? तो यहाँ पे लोग बोले सर वेज है, वेज कबाब पराठा सर ऑर्डर करिए। तो प्लास्टिक भी कई लोग बोले हैं, सही जवाब है भैया वनस्पति कचरे का इस्तेमाल आप रिसाइकिल करके कर सकते हैं, उसका वेस्ट से आप जो है वो उर्वरक बना सकते हैं, कई सारी चीजें यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो vegetable scrap is right answer. अगला क्वेश्चन आपको बताना है, <laughs> वर्ल्ड आउटलुक रिपोर्ट जो है ये किसके द्वारा इशू की जाती है? अगले बार पढ़ाए थे और करंट अफेयर्स की क्लास में आए थे तो कल इसके ऊपर चर्चा की गई है, खुल के हमने आपको पढ़ाया था।
कि वर्ल्ड आउटलुक रिपोर्ट में भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो सात दशमलव चार से छह दशमलव आठ कर दी गई है। मतलब महंगाई की वजह से ये ग्रोथ रेट में कमी आई है। इसको जारी करता है हमारा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। कहाँ लिखा है वो? आईएमएफ कहाँ लिखा है? <laughs> इंटरनेशनल हमारे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या इंटरनेशनल होना ही चाहिए। वर्ल्ड ऊर्जा आउटलुक है यार, एनर्जी को हमने छोड़ दिया है, हैं हम इकोनॉमिक्स वाला पढ़ लिए थे। तो खैर अगर हमारा इकोनॉमिक्स वाला आएगा तो आईएमएफ हो जाएगा, एनर्जी वाला आएगा तो एनर्जी एजेंसी हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, बढ़ करके खेलते हैं। चलिए सभी को बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में मुस्लिम भाइयों का जो प्रतिशत है वो कितना है? दस दशमलव दो है, बारह दशमलव चार है, सोलह दशमलव छह है या तेरह दशमलव चार है। तो मुस्लिम भाइयों की जो जनसंख्या भारत की टोटल जनसंख्या की कितनी है? करोड़ में नहीं प्रतिशत में पूछी गई है। <laughs> तो सदाब बोले गए सर, सदाब बोले सर ये होना चाहिए, ये इसका जो सही जवाब है पूरी जनसंख्या की तेरह दशमलव चार परसेंट मुस्लिम भाइयों की जनसंख्या है। याद रखिए 2011 की जनगणना से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, 2019 में हमारे मूक नायक जो न्यूज़पेपर है उसकी शुरुआत किसने की थी? सारे बच्चे यहाँ पे खुल के जवाब देंगे। <laughs> यहाँ पे आ, सभी लोग बोले सर सही जवाब होना चाहिए। यहाँ पर हमारे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने मूक नायक न्यूज़पेपर की शुरुआत की, सही जवाब हो जाएगा। तीसरे एशिया पैरा खेलो 2018 का आधिकारिक शुभांकर कौन था? यहाँ पे आधिकारिक शुभांकर जो है वो तीसरे एशियाई खेलों का कौन था? मोमो, <laughs> मोमो, अप्पू, <laughs> एजोमोन है या चीम येन है? जनता क्या बोलेगी? तो यहाँ पे फिर से लोगों ने बोला कि सर हमारा जो अभी ओलंपिक गेम है उसका हमारा 2023 का शुभांकर का नाम आ गया, कौन है? फ्रीजियन कैप। फ्रीजियन कैप जो है ये 2023 के ओलंपिक का हमारे शुभांकर है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे पूछा 2018 के, तो सही जवाब होना चाहिए ये हमारा मोमो। मोमो के ऊपर टिक करना है, सही जवाब हो जाएगा। और अभी जो फुटबॉल वर्ल्ड कप था उसका लाबीब था, कौन था? लाबीब के ऊपर टिक करके नंबर प्राप्त करिए। फूल का वो कौन सा हिस्सा है जो बंद कली की रक्षा करता है? हैं? वो कौन सा हिस्सा है जो बंद कली की रक्षा करता है? खुल के जवाब दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो भैया ये देखिए कली है और इसके चारों तरफ ये जो ग्रीन कलर का हिस्सा होता है इसको हम लोग बोलते हैं बाह्य बॉडीगार्ड, है बॉडीगार्ड बोलते हैं। बॉडीगार्ड कौन है भैया? बॉडीगार्ड है बाह्य दल। बॉडीगार्ड रक्षा करने वाला कौन होता है? बॉडीगार्ड होता है, बाह्य दल हो गया, समझ गए कि नहीं? हाँ चलिए, अच्छा अच्छा प्रश्न था। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये पंखुड़ी क्या होती है सभी लोग जानते हैं, है ना? रोज में जो रेड रेड कलर की होती है आकर्षित करने के लिए, सुंदर चीज हमेशा जो है आकर्षित करने के लिए होती है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया? बारहवीं, नौवीं, आठवीं या ग्यारहवीं? क्या होना चाहिए?
तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए। सर तिहत्तरवें संविधान संशोधन में हमारे देश में सर आपने बताया पंचायती राज को जोड़ा गया था और ये ग्यारहवीं अनुसूची और नौवां पार्ट था। अगला प्रश्न आपको बताना है, इनमें से कौन महारत्ना सेंट्रल पब्लिक सेक्टर की कंपनियां होती हैं या कौन सी यहाँ पे महारत्ना कंपनी है? <clears throat> यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए हमारे, हाँ यहाँ पे जितने लोग बोले हैं सर हमारे यहाँ पर जो एनटीपीसी है जिसके ऊपर हम लोगों ने बात भी की थी, ये एक महारत्ना कंपनी है। ये हमारे 1975 में इस कंपनी का गठन हुआ। एन दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो प्रमुख है गुरदीप सिंह इसके प्रमुख के तौर पर जाने जाते हैं। तो खुल करके इन प्रश्नों का जवाब आपको याद रखना है। 2009 के लिए अंतरराष्ट्रीय हमारे एफर्ट के लिए किसको शांति का नोबेल प्राइज आप देने के लिए बोलेंगे? सर इनको शांति का नोबेल प्राइज आप दिलवा दीजिए। तो दोस्तों ये भी प्रश्न हमने पढ़ाया है, ऐसा नहीं हमने इनको पढ़ाया नहीं है, इन ये भी प्रश्न को हमने आसानी से आपको कराया हुआ है। <clears throat> बहुत अच्छा, जनता यहाँ पे बोली है सर सही जवाब होना चाहिए। बराक ओबामा एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति अमेरिका के जिनको ये प्राइज दिया गया है। तो शांति के नोबेल प्राइज के लिए बराक ओबामा को जब जिस वर्ष इन्होंने जो है वो किसको मारा था यार, वो पाकिस्तान में क्या नाम था उसका यार, है? ओसामा बिन लादेन को मारने के लिए और अपनी प्रयासों के लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। हमारे पे कम्युनिस्ट पार्टी एम का पार्टी चिन्ह क्या है? What is the symbol of communist party M? हाथी है, कमल का फूल है, झाड़ू है या हथौड़ा और दराती है? भैया तीन तो मैं जानता हूं, है हाथी बीएसपी का है, कमल का फूल किसका है यार, कमल का फूल किसका, कांग्रेस का है क्या कमल का फूल? अरे भाई बीजेपी का है। <laughs> झाड़ू आम आदमी पार्टी की है। तो भैया आपने देखा होगा हमारा जो दराती होता है और हथौड़ा रेड कलर का जो है, ये आप देखे होंगे इस तरीके से दराती होती है और उस पर यहाँ हथौड़ा बना होता है। तो ये हमारा सिंबल होता है कम्युनिस्ट पार्टी का। बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके सामने है, आप पता है उस बैक्टीरिया का नाम बताइए जिससे डिसेंट्री या पेचिस हो जाती है। हैं, डिसेंट्री या पेचिस हो जाती है, उसका नाम क्या है? सिगोला है, वेब्रियो कोलेरा है, यहाँ पर हमारे पेनिजिस बैक्टीरिया है या माइक्रोबैक्टीरियम हमारे ट्यूबरक्लोसिस है। <laughs> तो जरा खुल के जवाब दीजिए क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया। कई लोग सिगोला की तरफ जा रहे हैं और कई लोग बोल रहे हैं सर माइक हमारा जो है वो पाइनोजियस टिक करना चाहिए। तो सही उत्तर है यहाँ पे Shigella is right answer. Cholera cholera से हैजा की बीमारी होती है, टीबी से ट्यूबरक्लोसिस होता है, इसीलिए लोग यहाँ पर ज्यादा हमें परेशान दिख रहे थे। अगला प्रश्न आपको बताना है, हमारा जो एलॉय है मरकरी को अगर किसी भी धातु में जोड़ा जाता है तो उसको क्या बोलते हैं? जैसे कि हमने कॉपर में जोड़ दिया, जिंक में जोड़ दिया, तो भैया क्या बन जाता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं जिंक अमलगम, कॉपर अमलगम। यहाँ पर आप टिक कर देंगे, सही जवाब हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर नाइक्रोम की बात करेंगे तो निकिल और क्रोमियम को जब जोड़ा जाए, निकिल और क्रोमियम को जब आपस में मिलाते हैं तो नाइक्रोम बनता है। और इसका इस्तेमाल हम लोग जितने भी इंपॉर्टेंट एलिमेंट होते हैं, फिलामेंट होते हैं, जिससे हम लोग हीटर हो गया, जैसे कि हमारा जो है गीजर हो गया, उसमें हम लोग नाइक्रोम का इस्तेमाल शानदार तरीके से करते हैं।
अगला प्रश्न आपके सामने है, स्वराज पार्टी की स्थापना का श्रेय आप किसको देना चाहेंगे? स्वराज पार्टी जो है इसको स्थापित किसने किया था? आहा, यहाँ जनता बोलिए सर स्वराज पार्टी को सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जी ने इस पार्टी की स्थापना की थी, तो सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा ने संविधान को कब अपनाया? हमारे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान को अपनाने का जो कॉन्सेप्ट है ये कब आया? तो भैया हमने कई बार बताया, भैया एडॉप्ट को याद रखिए, कब एडॉप्ट किया गया और डिक्लेयर, दोनों चीजों को हमको याद रखना है। एडॉप्ट कब किया गया और डिक्लेयर कब किया गया, दोनों को याद रखना है, तो हम यहां से आसानी से नंबर खींच पाएंगे। तो एडॉप्ट कब किया गया था? तो याद रखिएगा 26 नवंबर को। डिक्लेयर कब किया गया था? 26 जनवरी को। याद रखिए, नहीं तो नंबर जा सकते हैं। भोला डिक्लेयर अपनाया गया था जब घोषित किया गया था 26 जनवरी को। अगला प्रश्न आपके सामने है, रसोई गैस में क्या देखोगे? <laughs> रसोई गैस में, रसोई गैस के सामने हम अपनी मम्मी को खड़ा देखेंगे, वो अभी जो है वो पराठे और भुजिया बना रही है हमारे लिए। ये कौन लिख रहा है भाई? अरे भैया उसमें गैस के जो सिलेंडर है उसके अंदर कौन सी गैस होती है? मम्मी हर जगह तुम लोग हैं। तो यहाँ भी जनता बोलिए सर सही जवाब होना चाहिए, हमारे प्रोपेन और ब्यूटेन के ऊपर टिक करेंगे। अच्छा बताइए, जब गैस का रिसाव होता है तो जो गैस की स्मेल आती है वो कौन सी होती है? क्या यही होती है या कोई और होती है? <clears throat> जो स्मेल होती है हमारे रसोई गैस में, उसके लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? खुल के जवाब दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। यहाँ भी जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है, सर मेथिल मरकप्टन गैस के ऊपर टिक करना, किसने बोला? बहुत अच्छा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे हमारे यहाँ पर एथिल मरकैप्टन गैस जितने लोग बोल रहे हैं वो सही हुआ। एथिल याद रखना, मेथिल नहीं है, एथिल मरकैप्टन गैस, ये हमारे एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। ये हमारे दुर्गंध जो आती है <coughs> उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। हेलो, फिर से वही क्वेश्चन आ गया। कानपुर शहर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय हमारे किसको हम विद्रोह का नेता मानते हैं? रानी लक्ष्मीबाई है, नाना साहब है, बेगम हजरत महल या कुंवर सिंह? तो फिर से यहाँ पे जनता ने बोला कि सर आप यहाँ पे देखेंगे तो सही उत्तर हो जाएगा हमारे नाना साहब पेशवा, या जिनको धंधु पंत के नाम से जानते हैं, वो सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, भारतीय खाद्य निगम की भूमिका नहीं है। Which of the following is not role of food corporation? MSP को निर्धारित करना, कृषि ऋण को देना, यहाँ पर किसानों को बफर स्टॉक खरीदना या किसानों की उपज खरीदने और बेचने के लिए केंद्र स्थापित करना। इनमें से हमारे एफसीआई का कौन सा काम नहीं है? तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं FCI food corporation of India, मतलब फूड से संबंधित, फार्मर से संबंधित बहुत सारे काम करता है, लेकिन ये जो लोन देने का काम करता है ये तो यार नाबार्ड करता है। कौन करता है? नेस, हमारा national NSA national bank for rural and agriculture development, NABARD के नाम से जानते हैं। 1982 में बनाया गया था, शिवारमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर, शिवारमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर बनाया गया था। हेडक्वार्टर मुंबई में है। अभी इसके चेयरमैन का नाम आपको बताना है, हाल में ही परिवर्तित हुए, जी आर चिंतालाल बेटा चले गए।
है ना, समझ रहे हो कि नहीं आरिफ? जी आर चिंतालाल चले गए हैं। अभी आपको बताना है कि अभी हमारे हमारे नाबार्ड के चेयरमैन कौन है? केवी शाह जी, बहुत बढ़िया। अनिल के लिए जरा जोरदार सभी लोग ताली बजा देंगे, है ना। मॉर्गन ने भी देखो बताया, तो केवी शाह जो है नाबार्ड के नए चेयरमैन है। अभी चिंतालाल जी का जो टेन्योर है वो समाप्त हो चुका है, ठीक है। चिंतालाल जी बुरा मत मानिएगा, है ना। चलिए आगे तो चलते हैं। अंकित सुदीप्ता बहुत बढ़िया, प्रिंस ने भी जवाब दिया है। मिल्क मैन पुस्तक के लिए बुकर प्राइज मिला था, उनका नाम क्या है मिल्क मैन के लिए? खुल के जवाब दीजिए भाई। यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। सर मिल्क मैन के लिए जो बुकर प्राइज से सम, हमारे सम्मानित किए गए हैं उनका नाम यहाँ पे है, <clears throat> ठीक है। यहाँ पे जनता बोली है सर अन्ना बर्न्स के ऊपर आप टिक करेंगे, जवाब सही हो जाएगा। दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, हमारे यहाँ पर 2022 में जिनको बुकर प्राइज मिला हुआ है वो सेवन माली, सेवन माली के लिए हमारे किसको, सहन करुणा तिलक को मिला हुआ है। ये भी आपको याद रखना है, करुणा तिलक जी को ये मिला हुआ है, जो कि श्रीलंका के शानदार राइटर है। अगला प्रश्न सारे लोग खुल के देखिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन में, हाल में चीन के सबसे बड़े व्यापारी ने सह स्थापित अलीबाबा कंपनी से इस्तीफा दे दिया। भाई अलीबाबा कंपनी चाइना की बहुत बड़ी कंपनी थी, यहां से इस्तीफा देने वाले कौन थे? कई दिनों तक गायब रहे भैया, इनको लगा कि कौन अपहरण कर ले गया। तो यहां पर जनता बोले सर जैकमा के ऊपर टिक करेंगे। कौन, किसकी मां? Jack Ma. Jack Ma is right answer, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। आपको बताना कि स्वर्णिम चतुर्भुज जो है वो किन राज्य, किन हमारे देश के क्षेत्रों को जोड़ती है? स्वर्णिम चतुर्भुज, जल्दी से जवाब देना है, खुल के जवाब देना है। तीन बच्चे जो शांत बैठे हैं वो पता नहीं क्यों शांत बैठे हैं। चलिए तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर सही उत्तर होना चाहिए। यहाँ पर here is Delhi, यहाँ पे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हमने बनाया हुआ है, ये है कोलकाता, ये है हमारा चेन्नई, ये है हमारा बम्बई। अब भैया हमें नहीं पता है, जो आप लोगों को लग रहा है टिक कर दो। लो हो गया तीन नंबर, अटल बिहारी वाजपेयी ने शुरू किया था। अगला प्रश्न आपके सामने, महाराष्ट्र में हिंदुओं के द्वारा मनाया जाने वाला नया साल का त्योहार क्या बोला जाता है? सर मेरा बहुत गलत हो रहा है। कोई बात नहीं बोला, कोई बात नहीं, यहाँ पर पहली क्लास में हो ना तुम, आज हम पहली बार तुमको देख रहे हैं, बाकी हम सबको जानते हैं जो रेगुलर आते हैं। यहाँ जनता बोली है सर गुड़ी पाड़वा के नाम से इसको जानते हैं, ये न्यू ईयर है। उगादी न्यू ईयर कहाँ पर होता है? उगादी न्यू ईयर जो है <laughs> ये होता है हमारे कर्नाटक, खुल के देखिएगा सभी लोग, कर्नाटक में होता है, उसके बाद से तेलंगाना में होता है, उसके बाद से हमारे आंध्र प्रदेश में होता है। ये तीन जगह उगादी होता है। पंथांडू कहाँ पर होता है? तमिलनाडु के न्यू ईयर को पंथांडू के नाम से जानते हैं। विसु कहाँ पर होता है सर? केरला के न्यू ईयर को विसु बोलते हैं, है ना। महाराष्ट्र का तुम लोगों ने बता ही दिया। अरे वाह भाई वाह, मजा आ गया। सड़क घनत्व, रोड डायनेस्टीज जो है ये क्या बताता है? डेंसिटी, डेंसिटी, रोड डेंसिटी जो है ये क्या बताता है?
तभी तो रिकॉर्ड देखने से नहीं होता है, लाइव में जो मजा है ना वो लाइफ में नहीं है। पानी खत्म हो गया भाई, आज बड़ी प्यास लग रही है। तो यहाँ पे जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए। हमारे यहाँ पर हाँ सौ स्क्वायर किलोमीटर लैंड में जो सड़क का जो एरिया है इसको हम लोग रोड डेंसिटी के नाम से जानते हैं। दिए गए विकल्पों में काली मृदा में कौन सी फसल उगती है? काजू है, गन्ना है, चाय है या कपास है? रेड सॉइल के लिए कौन सी मिट्टी जिम्मेदार है? तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, काली मिट्टी के लिए जो जिम्मेदार है वो है कॉटन। कॉटन मतलब कपास, काली मिट्टी के लिए शानदार होती है। पांडवनी एक लोक गायन शैली है जो किस राज्य के लिए लोकप्रिय है? पांडवनी जो लोक गायन शैली है वो किस राज्य की हमारी प्रमुख है? यहाँ जनता बोली है सर पांडवी जो हमारे गायन शैली है ये हमारे छत्तीसगढ़ के लिए बड़ी फेमस है, छत्तीसगढ़ की पांडवनी सबसे फेमस है। हमारे सबसे साउथ मोस्ट का जो ज्योतिर्लिंग है भारत के किस राज्य में स्थित है? साउथ मोस्ट का ज्योतिर्लिंग आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या केरल? साउथ ईस्ट, सबसे साउथ ईस्ट है। तो भैया द्वादश ज्योतिर्लिंगों में सबसे जो अंत का है, जब भगवान राम राम सेतु को बनाने की कोशिश कर रहे थे तो वहां पर उन्होंने एक भगवान शंकर की पूजा की थी जिसको रामेश्वरम के नाम से जाना जाता है। तमिलनाडु में हम टिक करके नंबर प्राप्त करेंगे। ये देखिए तमिलनाडु इज करेक्ट आंसर. अगला प्रश्न आपको बताना है क्या है यहाँ पे, भारत में श्वेत क्रांति से संबंधित डेयरी का नाम क्या है? मदर डेयरी है, पारस है, सरस है या अमूल है? बिल्कुल वर्गीस कुरियन, हम लोग इनके बारे में काफी कुछ जानते हैं। वर्गीस कुरियन ने ये हमारे कहां पर, हमारे गुजरात में इसकी स्थापना की थी। नाम है Amul, the taste of India. इसका tagline the taste of India है। रासायनिक प्रक्रिया या ईंधन और ऑक्सीजन के बीच में एक अभिक्रिया है जो ऊष्मा और प्रकाश का उत्पादन करती है, जिसका परिणाम लौ है। अब आपको बताना है क्या है ये, हमारे जो दहन है उसको क्या बोलते हैं? अल्लो हमने बोल ही दिया है। तो भैया इसको हम लोग बोलते हैं कंबंसन, जिसको दहन बोलते हैं। घबराने वाली बात नहीं थी, इजी क्वेश्चन था। फीफा का प्लेयर ऑफ द ईयर 2018 से किसको सम्मानित करवा दिया जाए? 2018 के प्लेयर ऑफ द ईयर के रूप में किसका नाम टिक करेंगे? मोहम्मद सलाह है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, लुका मैड्रिक है या लियोनो मेसी? तो 2018 ये जो वर्ल्ड कप था ये हमारे फाइनल मैच फ्रांस और क्रोएशिया के बीच में था। क्रोएशिया जैसा छोटा सा देश जब वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचा तो लोगों ने लुका मैड्रिक को बहुत आगे किया था और लुका मैड्रिक उस साल के प्लेयर ऑफ द ईयर बने। अभी देखना है कौन प्लेयर ऑफ द ईयर बनता है हमारे। वैसे जो हमारे आ, <coughs> करीम बेंजेमा है, इनको बैलन द और अवार्ड इस बार का दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, अगला प्रश्न आपको बताना है सूखी बर्फ का ठोस रूप क्या होता है? जो हमारे ड्राई आइस है उसका हमारा जो रूप है वो क्या है? मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है या ओजोन है?
तो यहाँ पे जनता ने फिर से जवाब दे दिया और इस बार बहुत अच्छी तरीके से जवाब आया है। सभी लोग बोले हैं सर कार्बन डाइऑक्साइड, जितने लोग बोले सर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। किसके शासनकाल में तैमूर ने भारत पर अटैक किया था? तैमूर ने भारत पर अटैक करने का जो टेन्योर है वो आपको बताना। अकबर है, अलाल है, फिरोज है, नसीर है, क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे जनता बोले सर तैमूर ने जब भारत पर अटैक किया, आज भी मुझे साल वो बहुत अच्छे से याद है, तेरह सौ अंठानवे था जब तैमूर जो है मंगोल से आकर के हिंदुस्तान में अटैक किया और नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक ये अंतिम तुगलक वंश के राजा थे जिनके ऊपर यहाँ पर अटैक हुआ था। दिल्ली को नष्ट भ्रष्ट कर दिया था तैमूर ने। <coughs> ठीक है, चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे आपको बताना है। वॉर एंड पीस किताब के लेखक के तौर पे आप किनका नाम आगे बढ़ा के आएंगे? वॉर और पीस किताब लिखने वाले लेखक कौन है? व्लादिमीर लेनिन है, लियो टॉल्स्टॉय है, कार्ल कार्ल मार्क्स हैं या एंटोन चेखव है? तो सर यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन लेनिन की तरफ जा रहे हैं, व्लादिमीर लेनिन कह रहे हैं लियो टॉल्स्टॉय बोल रहे हैं। सही जवाब हो जाएगा लियो टॉल्स्टॉय, जिससे महात्मा गांधी सबसे ज्यादा प्रेरित थे। कार्ल मार्क्स की किताब बड़ी फेमस है जिसका नाम है दास कैपिटल। दास कैपिटल जो है ये कार्ल मार्क्स की शानदार किताब है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न सभी लोगों को बताना है। अगला प्रश्न आप सभी को बताना है, भारत में हॉकी में आठ पदक जीतने के लिए आखिरी बार वर्ल्ड पदक कब जीता था? तो हॉकी में जो पहला पदक है 1928 में, भाई साहब आपको याद रखना है, आठ स्वर्ण पदक जीते लगातार 1956 तक कोई नहीं था यार, सब जगह केवल एक ही लौंडे चल रहे थे, इंडिया के लौंडे। लेकिन उसके बाद से हमारे यहाँ पर क्रिकेट आता है। 1900 क्रिकेट में जो है तवज्जो लोग क्रिकेट को देने लगते हैं, हॉकी धीरे धीरे से हमारे देश में, ऐसा नहीं 1960 में भी हमने सिल्वर मेडल जीता, प्रदर्शन कर रहे थे, मेडल आ रहे थे, लेकिन उन्नीस सौ तिरासी के वर्ल्ड कप के बाद हमारे 1980 में हमने आखिरी बार मेडल जीता, हम शांत बैठ गए। और फिर उसके बाद से हमारे जो सूखा है वो इस बार ऐसी हालत हो गई, हॉकी टीम को स्पॉन्सर नहीं मिल रहे थे, उड़ीसा ने स्पॉन्सर किया और 2021 वाला जो 20 का ओलंपिक था वो हमारे लिए वापस से मेडल लेकर के आया। इस बार हमने कांसे का पदक जीता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो राष्ट्रीय बजट के कितने दिन पहले लागू किया जाता है? <clears throat> सर का क्वेश्चन है, जो आर्थिक सर्वेक्षण है ये हमारे आम बजट के कितने दिन पहले आता है? तो जनता ने फिर के यहाँ फिर के यहाँ खुल के जवाब दिया है, सर एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण जो है ये प्रस्तुत किया जाता है। गीता गोपीनाथ ये मुख्य अर्थशास्त्री के तौर पर काबिज होने वाली भारत की कौन सी हमारे कौन से संगठन में गई हैं? फिर से वर्ल्ड आउटलुक को जो हमारे चालू करता है ब्रेटन वुड्स कमेटी, जिसके रिकमेंडेशन पर काम करती है। देखिए ब्रेटन वुड्स कमेटी, इसको हम लोग इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के रूप में जानते हैं, आईएमएफ। बहुत सारे लोग बोले, जवाब उनका सही हो जाएगा। जैनियों का प्रवेश स्थान श्रवणबेलगोला ये कर्नाटक के किस जिले में स्थित है? श्रवणबेलगोला जो है ये कर्नाटक के किस जिले में आपको स्थित दिखाई देगा? तो श्रवणबेलगोला ये कर्नाटक के हमारे बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं हसन डिस्ट्रिक्ट में दिखाई देगा, जहां पर चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राणों को त्यागा था। हैं, ये है नहीं आसिफ, आरिफ है कि नहीं? कर्नाटक में, कर्नाटक से है, उसने गलत जवाब दिया होगा तो उसको मारेंगे। हाँ देखो अभी देखो उसने देख के जवाब दिया है, सर देखेंगे जानते हैं हम तो कर्नाटक से। चलो अगला क्वेश्चन आपको बताना है, सभी को जवाब देना है। अंकित ये बताओ मुझे कि भारत में आजकल हम लोग एमएसपी के ऊपर बहुत बात करते हैं भाई, कोपरा के लिए हम लोगों ने जो है एमएसपी डिसाइड कर दिया पर क्विंटल दस हजार आठ सौ उनतीस रुपए। एमएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है भाई साहब, ये फुल फॉर्म क्या है एमएसपी का? तो यहाँ पर शिवानंद, अनिल, भोला सभी लोग बोल रहे हैं प्रिंस की सर एमएसपी का फुल फॉर्म होता है minimum support price. Minimum support price मतलब दुई नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। गोलकुंडा किले का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में किस राजवंश के द्वारा किया गया? गोलकुंडा का निर्माण जो है ये किस राजवंश के द्वारा किया गया? काकतिया है, चोल है, पेरियार है, क्या होना चाहिए, किसके द्वारा किया गया? बहुत शानदार तरीके से जवाब देना है। तो यहाँ पे जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया कि सर सही उत्तर होना चाहिए और सहमत हूं आपकी बात से सर, ये हमारे किसके, ये हमारे काकतिया वंश के द्वारा किया गया है और इस चीज के लिए आपको नंबर मिलेगा और आप बढ़िया तरीके से जवाब भी दे रहे हैं। आईटीसीजेड का हमारे भारतीय क्लाइमेट में क्या नाम है? आईटीसीजेड जो है ये आपको बताना है कि किस नाम से जाना जाता है। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोली है सर इंटर ट्रॉपिकल कंजन कन्वर्जेंस जोन के रूप में इसको जानते हैं। कन्वर्जेंस जोन, ये जो हमारा भूमध्य रेखा, इसको कई लोग डोल ड्रम भी बोलते हैं, कई लोग आईटीसी, आईटीसीजेड भी बोलते हैं। ये हमारे भूमध्य रेखा वाला जो ये हिस्सा है यही वाला हमारा बोला जाता है। ये हमारा <coughs> कर्क रेखा है, मकर रेखा है। द्युति चंद्र इनमें से किस खेल से शानदार तरीके से संबंधित है? द्युति चंद्र का संबंध जो है इनमें से किस खेल से आपको दिखाई देगा? कुछ बच्चों ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। <clears throat> मैं भी सहमत हूँ आपकी बात से कि ये हमारे उड़ीसा से संबंधित है और ये तेज धावक हैं, बहुत तेज दौड़ती हैं और यहाँ पर तेज धावक के ऊपर अगर आप टिक कर रहे हैं तो शानदार तरीके से नंबर प्राप्त कर पा रहे हैं। तो तेज धावक है ये हमारे देश की, बहुत शानदार तरीके से आपने जवाब दिया है। अम्ल और क्षार एक विशेष गुण के कारण हमारे क्या हो जाते हैं, एक दूसरे को करने की क्षमता है। हमारे जो अम्ल और क्षार है ये हमारे एक दूसरे को क्या करने की इनके अंदर क्षमता देखी जाएगी। तो यहाँ पर जनता ने फिर से जवाब दे दिया है सर अम्ल और क्षार। जैसे कि अगर हम देखेंगे H two S O four, ये देखिए हमने लिख दिया, और यहाँ पर क्या आ गया हमारा <laughs> बिल्कुल एन ए सी एल। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एच टू अलग, अलग हो जाता है और हमारा क्या बन जाता है, एन ए सी एल बन जाता है। तो इसको न्यूट्रलाइजेशन करते हैं, उदासीनीकरण हिंदी में बोलते हैं। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर लेकर के आते हैं, अच्छी तरीके से देखिएगा। वो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में लगभग कितने प्रतिशत लोगों के घर में पेयजल उपलब्ध नहीं है? मतलब पेयजल की जो फैसिलिटी है वो कितने परसेंट लोगों के घरों में नहीं देखने को मिलेगी? तो यहाँ पर जिस तरीके से जनता ने खुलकर के जवाब दिया है सर, यहाँ पर जो सही उत्तर होना चाहिए, सहमत हूं आपकी बात से, ये हमारे लगभग 2.1 बिलियन घरों में पेयजल की सुविधा नहीं है। और हमारे गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई 2019 में, ये स्कीम आई जिसको बोलते हैं हर घर जल। हर घर जल, यहाँ पर मोदी जी ने कहा 2024 तक सबके घरों में जल दे देंगे।
अब जल दे देंगे या नल दे देंगे हमें तो पता नहीं है। हर घर जल ये स्कीम की शुरुआत हुई और गोवा अभी तक पूरी तरीके से हर घर जल प्रमाणित स्टेट बन गया है। हमारे मध्य प्रदेश का बुरहानपुर <coughs> मध्य प्रदेश का बुरहानपुर पहला हर घर जल प्रमाणित डिस्ट्रिक्ट बना था। अगला प्रश्न आपके सामने, कुचिपुड़ी कहां पर खेल लिया जाएगा? <coughs> कुचिपुड़ी जो है ये कहां पर डांस करवा दिया जाए? तो लोगों ने जिस तरीके से जवाब दिया मुझे लग नहीं रहा था कि इतने सारे लोग सही जवाब देंगे, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। सर जो हमारा कुचिपुड़ी डांस है ये हमको आंध्र प्रदेश में शानदार तरीके से देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत अभियान भारत सरकार द्वारा किसकी जयंती पर शुरू करते हैं? महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, अटल बिहारी वाजपेयी। स्वच्छ भारत मिशन अभियान जो है ये किसकी जयंती पर शुरू किया जाता है? <laughs> तो यहाँ पे जनता बोलेगी ये हमारे महात्मा गांधी जी के ऊपर शुरू किया जाता है। यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा एक नंबर। भारत की छब्बीसवीं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा जो अधिनियम लागू हुआ था, आप उसको किसका रिप्लेसमेंट देखते हैं? 1958, 1935, 1989, 92 या 1773? सही जवाब आपको बताना क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 is right answer. Government of India act 1935 के ऊपर टिक करना है। संसद के पास भारत के संविधान के प्रावधानों में संशोधन करने की जो शक्ति है, भारत का कौन सा अनुच्छेद संसद पर इस शक्ति को लागू करता है? हमारे यहाँ पर क्या हमने बोला, संशोधन को लागू करना ये कौन से आर्टिकल में पढ़ेंगे? तो यहाँ पर आर्टिकल 368 जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही हो जाएगा। पार्ट नंबर 20 याद रखिएगा। अब ये कॉन्सेप्ट हमने कहां से लिया हुआ है? साउथ अफ्रीका से इस कॉन्सेप्ट को लिया हुआ है। अभी तक हमारे यहाँ पर 104 संशोधन पूरी तरह से लागू हो चुके हैं। 101वां जीएसटी का कानून था जो कि हमारे एग्जाम में सर्वाधिक बार पूछा गया है। 102वां हमारे ओबीसी संगठन के बारे में बात करता है। 103वां संविधान संशोधन दोस्तों ये हमारे ईडब्ल्यूएस कमीशन के बारे में जानकारी देता है। और आपको याद रखना है 104वां हमारे स्टेट को ये पावर देता है कि हमारे ओबीसी कानून को किस तरीके से हमारे किया जाएगा। तो इस तरीके से हाँ, एक सौ चारवां जो संविधान संशोधन है ये हमारे संसद की सीटों को, पार्लियामेंट की सीटों के बारे में बोलता है। और 105वां जो संविधान संशोधन जो लेटेस्ट है ये ओबीसी में राज्यों को पावर देता है। चलिए आगे बढ़ते अगला प्रश्न आते हैं। हमारे यहाँ पर महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहला राष्ट्रव्यापी आंदोलन कौन सा था? राष्ट्रव्यापी आंदोलन कौन सा था? रोलेट एक्ट था, बंगाल का विभाजन था, खाद्य उत्पादों पर कर था या सॉल्ट टैक्स था? सभी को जवाब देना है। कौन सा आंदोलन गांधी जी के द्वारा चालू किया गया पहला राष्ट्रव्यापी आंदोलन था? <clears throat> तो बहुत सारे लोगों का जवाब आ रहा है सर यहाँ पे सही जवाब होना चाहिए रॉलेट एक्ट पहला, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि रॉलेट एक्ट के विरोध में जो असहयोग आंदोलन किया गया था, ये पहला हमारा राष्ट्रव्यापी आंदोलन था। यहाँ पे असहयोग आंदोलन ज्यादा अप्रोप्रिएट था।
फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है या कर चुका है जिसमें अर्जेंटीना ने शानदार विजय हासिल की? तो यहाँ पर फ्रांस और अर्जेंटीना के बीच में फाइनल मैच हुआ जिसकी मेजबानी कतर में हुई थी। कतर की कैपिटल दोहा आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस मैच का आयोजन हुआ था। झूम कृषि जिसको हम अपने नॉर्थ ईस्ट के एरियाज में देखेंगे, ये हमारे किस प्रकार की कृषि को जाना जाता है, रूप में जाना जाता है। तो झूम खेती की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसको हम लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन या स्थानांतरित खेती के रूप में जानते हैं। सही जवाब हो जाएगा एक नंबर। 2018 की बजट के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना होता है? 4 लाख, 2 लाख, 5 लाख या 3 लाख? भारत के राष्ट्रपति का जो मासिक वेतन है ये कितना होता है? तो भारत के राष्ट्रपति का जो मासिक वेतन है अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो 5 लाख भारत के राष्ट्रपति के वेतन होते हैं, बिना किसी टैक्स के 5 लाख उनको दिए जाते हैं। कौन सा मृदा संरक्षण का तरीका नहीं है? अगर हम यहाँ पर सॉइल कंजर्वेशन की बात करें तो कौन सा नहीं है? अंतर फसल है, फल आ, आ, हमारा फलवार है, समूह होती है या वेदरिंग है, अपक्षय, इनमें से कौन सा? तो याद रखिएगा जो हमारे <coughs> सॉइल कन्वर्जन है उसके लिए वेदरिंग, अपक्षय नहीं, अपक्षय का मतलब होता है कटाव, नहीं है। बाकी का ये सारे तरीके हैं जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। डी नंबर ऑप्शन किसी ने बोला नहीं है, बहुत कम लोग हैं। 2019 में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन थे? सर का क्वेश्चन क्या है? बीसीसीआई के अध्यक्ष 2019 में कौन थे? शशांक मनोहर, सी के खन्ना, विनोद राय, अनुराग ठाकुर। ठाकुर। तो दोस्तों बीसीसीआई की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे सौरभ गांगुली जी 35वें नंबर के अध्यक्ष बने। 35वें जो है सौरभ गांगुली बने। इनका कार्यकाल खत्म होने पे 36वें जो है रोजर बिन्नी है। कौन है? रोजर बिन्नी जो है ये हमारे 36वें हैं। और यहाँ पर जितने लोग बोले हैं सी के खन्ना, उनका खन्ना सही जगह पे जा रहा है, जैसे आप यहाँ पर टिक कर रहे हैं। तो किसी ने जवाब तो नहीं दिया, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। यहाँ पे पाकिस्तानी जनरल वर्ष 2099 में जो सैन्य शासक थे, जब कारगिल की लड़ाई हुई तो हमारे कौन से पाकिस्तानी जनरल जो है अटल बिहारी वाजपेयी की पीठ पे छुरा घोंप दिए। भैया आए यहाँ पे शिखर सम्मेलन करने के लिए, आगरा में शिखर वार्ता थी, पूरी चाक चौबंद थी, और वहाँ से शिखर वार्ता इंडिया वाले सोच रहे हैं पाकिस्तानी दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं, और उधर से हो रही थी कारगिल में घुसपैठ। समझ रहे हो कि नहीं? मतलब ये पाकिस्तानी जो है वो कारगिल में घुसपैठ कर रहे थे, और उसके बाद से तो फिर समझ में आ गया कि ये उनका अंतिम मौका था भारत से दोस्ती करने का। परवेज मुशर्रफ यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे पाकिस्तान को समझाना और गाय भैंस के सामने जो है बीन बजाना, सही दोनों एक ही है, समझ लो। इसलिए कोई भी अब भारत का प्रधानमंत्री इनको समझाने वाला नहीं है, क्योंकि लातों के भूत किससे नहीं मानते, बताओ भाई, लातों के भूत फिलिंग द ब्लैंक्स.
हाँ बना <laughs> बीएचयू की स्थापना के बारे में बात, बात कर रहे हैं। बीएचयू की स्थापना मदन मोहन मालवीय जी ने की थी। बातों से नहीं मानते, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर मदन मोहन मालवीय जी हमारे देश में इन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। एजी एक महंगी धातु है, है ना, सफेद मुलायम चमकदार होती है। ये है क्या चीज एजी? एजी सुनते हो तो यहाँ जनता बोले सर इसको हम लोग बोलते हैं चांदी। चांदी मतलब सिल्वर, सिल्वर के ऊपर टिक करके नंबर ले लीजिए। आप पता कि शास्त्रीय हिंदू हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के प्रसिद्ध गायक कौन है? सुभा मुदगल है, पूर्णिया शर्मा है, रीता गांगुली है या नैना देवी है? सर का क्वेश्चन है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के प्रसिद्ध गायक कौन है? यहाँ जनता बोली है सर सुभा मुदगल के ऊपर टिक कर सकते हैं, सुभा मुदगल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे एक नंबर जवाब सही है। किसी व्यक्ति, पार्टी, राष्ट्र को एक निश्चित निर्णय या कानून रोकने का अधिकार क्या कहलाता है? किसी व्यक्ति, पार्टी या राष्ट्र को एक निश्चित निर्णय या कानून रोकने का अधिकार क्या कहलाता है? अथॉरिटी, वोट, वीटो या पावर ऑफ अटर्नी। सर का क्वेश्चन क्या है? किसी व्यक्ति, पार्टी या राष्ट्र को हमारे रोकने का निर्णय क्या कहलाता है? जनता बोली है सर इसको वीटो पावर के नाम से जानते हैं। वीटो पावर तीन नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, वीटो करेक्ट है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग आप नहीं किया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग आप कहां पर नहीं करेंगे? साबुन बनाने में, अखबार बनाने में, धातुओं में चिकनाई कम करने में या अचार का संरक्षण करने में। कहां पर आप सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH का इस्तेमाल नहीं करेंगे? तो भैया यहां पे किसमें? तो भैया ये किसको हम लोग बोलते हैं? धावन सोडा या इस <laughs> कास्टिक सोडा बोलते हैं, सॉरी इसको हम लोग बोलते हैं कास्टिक सोडा। धावन soda N H two C, N A two C O three को बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कास्टिक सोडा के नाम से जानते हैं। अब इसका प्रयोग कहां पर नहीं किया जाएगा? तो भैया अचार में। भैया धोने वाली चीज को अचार में डाल दोगे हैं? कास्टिक सोडा साबुन बनाने में, न्यूज़पेपर बनाने में, है ना, चिकनाई कम करने में करते। अचार बनाने में सोडियम बेंजोनाइट का प्रयोग करते हैं। सोडियम बेंजोनेट का प्रयोग आप अचार बनाने में कर सकते हैं, ठीक है। 2006 में पाकिस्तान के खिलाफ पहले ही ओवर में भाई साहब तीन लौंडों को बाहर भेज दिया। पाकिस्तान के तीन लड़कों को, पाकिस्तान के पहले तीन बैट्समैन को बाहर भेज दिया। नाम क्या है? अब फिर जो है वो वह हमारे कौन, चैपल थे, ग्रेग चैपल भारत के कोच बन गए। इसको कहे कि सुनो तुम बॉलिंग से बढ़िया बैटिंग करते हो, ओपनर कहे तुम ओपनिंग करवा दिए इससे। भाई साहब इनको लगा कि यार हम तो यार ओपनर बढ़िया है, बैट्समैन की इज्जत ज्यादा होती है, बॉलिंग से ज्यादा फोकस ये बैटिंग पे करने लग गए। तो इंडिया के बहुत बढ़िया बॉलर बनते अगर बॉलिंग पे ध्यान देते। इरफान पठान यहां पर सही जवाब हो जाएगा, यहां पर याद रखिए। अब भैया इसीलिए बोलते हैं बहकावे में मत आइए, दूसरे के बहकावे में मत आइए, समझ रहे हो कि नहीं। यहां पर ये बहकावे में आ गए, टिली लिली पो हो गई इनकी, क्या हो गई, टिली लिली पो हो गई इनकी।
अगला प्रश्न आपको बताना, भारत की पहली महिला चुनाव आयुक्त कौन थी? प्रतिभा देवी थी, मीरा कुमारी थी, रमा देवी थी या निर्मला सीतारमण थी? भारत की पहली मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में आप किनका नाम टिक करेंगे? तो यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है, सर रमा देवी हमारे भारत की पहली मुख्य चुनाव आयुक्त, जिनको आप यहाँ पर कई बार पढ़ा भी चुके हैं, सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, आपको बताना है इनमें से कौन सा जो हमारा सार्वजनिक क्षेत्र का अंतर्गत नहीं आता है, कौन सा वो है? टिस्को है, राउरकेला है, भिलाई है या दुर्गापुर है, मतलब प्राइवेट सेक्टर का है, गवर्नमेंट नहीं है ये। कौन सा हमारा स्टील प्लांट है? <laughs> तो भैया याद रखिएगा, भैया टिस्को का मतलब होता है टाटा आयरन स्टील कॉर्पोरेशन, तो टाटा टाटा जो है वो भैया प्राइवेट है, गवर्नमेंट का ही है नहीं, लेकिन गवर्नमेंट से अच्छी सुविधा देता है। क्या बोलते हो सद्दा, आप सही बोल रहे ना? गवर्नमेंट से बढ़िया सुविधा देता है, समझ रहे हो? चलो अगला प्रश्न बनाओ सभी लोग। अगला प्रश्न आपके सामने क्या है, जरा देखेंगे सभी लोग कि द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किताब को लिखने का श्रेय किसको जाता है? लुई पाश्चर है, जेम्स वॉटसन है, चार्ल्स हमारे रॉबर्ट डार्विन है या जेन गुडविल है। क्वेश्चन समझ में आ गया कि भैया हमारे ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किताब को लिखने का श्रेय किसको जाता है? तो यहाँ पे जनता बोली है चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन, यहाँ पर तीन नंबर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनको यहाँ पे मिल जाएगा। कथकली की जड़ें कौन से राज्य से जुड़ी हुई हैं? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। कथकली आप कहाँ से डांस देखेंगे? यहाँ पे जनता बोल रही है सही उत्तर होना चाहिए कथकली की जड़ें जो हैं ये केरला से जुड़ी हुई हैं, केरल का शानदार डांस है, सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर। रिजर्व बैंक के गवर्नर दिसंबर 2018 में अपने पद से इस्तीफा दिया, उनका नाम क्या है? उर्जित पटेल, पी चिदम्बरम, नरेंद्र मोदी, डॉक्टर मनमोहन। 2018 में अपने पद से रिजाइन दे करके शक्तिकांत दास जी अब यहाँ के चेयरमैन बन गए, उनका नाम है उर्जित पटेल, सही जवाब हो जाएगा। चार मीनार स्मारक आप कहाँ पर देखेंगे? सिकंदराबाद, मुंबई, पणजी या हैदराबाद? चार मीनार, गोलकुंडा फोर्ट, ये आपको कहाँ पर दिखाई देगा? तो फिर से जनता ने बोल दिया सर ये हमारे हैदराबाद में चार मीनार देखने को मिलेगी। भारत और श्रीलंका को विभाजित करने वाला जो हमारा स्टेट है उसका नाम क्या है? जिब्राल्टर है, बेरिंग है, हम्बुर्ज है या पाक स्ट्रेट है? तो याद रखिएगा भारत और श्रीलंका के बीच में हमारा जो मन्नार की खाड़ी में वाटर स्टेट है यह है पाक स्ट्रेट, याद रखिएगा, सही जवाब हो जाएगा। जिब्राल्टर हमने आपको कल पढ़ाया भी था। अगला प्रश्न आपको बताना है, परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है, हमारे रक्त के परिसंचरण तंत्र का हिस्सा कौन नहीं है? कैपिलरीज है, विलीज है, वेन्स है या आर्टरीज है? बताइए क्या होना चाहिए? तो जनता यहाँ पर बोल रही है सही जवाब होना चाहिए विलाइज। विलाइज जो है ये हमारे परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है, ये देखिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, सही जवाब आपको देना है। खरीफ की फसलों की शुरुआत किस ऋतु में होती है? यहाँ पर विंटर है, ग्रीष्म है, बसंत है या वर्षा है। खरीफ की फसल कब बोई जाती है? भाई रबी की फसल हमारे सर्दियों की शुरुआत में बोते हैं, जिसको हम लोग शरद ऋतु बोलते हैं। गेहूं हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, सरसों हो गया। फिर अगर हम लोग खरीफ की बात करते हैं तो भैया <clears throat> धान की फसल, मक्का की फसल, ये सब हमारे कब होती है? बरसात की शुरुआत में होती है। झमाझम बारिश में ये फसलें और बढ़िया उगती हैं।
मजूली जो हमारा सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, है ना, सभी ने कल कोई बोल रहा था सर मजूली आइलैंड, सबसे बड़ा जो रिवर आइलैंड है मजूली द्वीप, ये कौन सी नदी के ऊपर दिखाई देगा? तो भैया चालीस रुपए लगता है, ब्रह्मपुत्र नदी में आप जाइए, फेरी में बैठिए और मजूली आइलैंड को घूम के आइए। ये हमारा कहां पर, ब्रह्मपुत्रा नदी में आपको दिखाई देगा, तो ब्रह्मपुत्रा सही जवाब हो जाएगा। अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश सांसद अधिनियम पारित करके जिसने कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया उसे क्या बोलते हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, इंडियन ट्रस्ट है, खाजिज अधिनियम है या पोर्ट विलियम्स अधिनियम है? सर का क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर आपको बताना है कि हमारे यहाँ पर किस कंपनी के शासन ने ब्रिटिश संसद को खत्म कर दिया था। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए 2018 का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसको दिया गया? दीपिका पादुकोण, कटरीना कैफ, श्रीदेवी, आलिया भट्ट। यहाँ पे सर का क्वेश्चन क्या है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार 2018 में किस अभिनेत्री को दे दिया गया? यहाँ पे जनता बोली है सर श्रीदेवी जी को यह प्राइज दिया गया शानदार तरीके से, तीन नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। ये हमारे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीती थी उस साल, इनका निधन भी हुआ था। 2021 में हमारे ओलंपिक खेलों का आयोजन कहां पर हुआ? भारत ने इसमें सात मेडल जीते थे। वैसे तो होना 2020 में था, लेकिन 21 में कोविड की वजह से शिफ्ट हुआ था। और अगर हम बात करेंगे तो भारत की रैंक अड़तालीसवीं थी, अड़तालीसवीं रैंक थी और ये ओलंपिक टोक्यो में खेले गए थे। तो टोक्यो जो बोल रहे हैं जवाब सही है। 5 मार्च 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से महात्मा गांधी जी ने अत्यधिक बैठकों में भाग लिया था, है ना। किसके साथ जो है ये हमारी बैठक हुई थी उनकी? तो संवैधानिक सुधारों को लेकर के जो हमारे नेगोशिएशन बैठक हुई थी उनको गांधी इरविन पैक्ट 1931 में ये बोला जाता है। क्वेश्चन को कितना भी घुमाएगा कंफ्यूज नहीं होना है। भारत में नीली क्रांति किससे संबंधित है? जूट उत्पादन, नील उत्पादन, कृषि या मछली? हमारी जो नीली क्रांति है ये किससे संबंधित है? <coughs> फिश प्रोडक्शन के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। नीली क्रांति का संबंध हमारे मछली प्रोडक्शन से है। भारतीय रेगिस्तान के पश्चिमी सीमा पर स्थित है कैमूर की पहाड़ियां, हिमाद्री, नीलगिरी, अरावली। भारत का जो हमारा रेगिस्तान है ये किस पहाड़ी के किनारे बसा हुआ है? देखिए कितने लोग जवाब देने वाले, खुल के जवाब दीजिए। यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। सर भारतीय रेगिस्तान जिस पहाड़ी के किनारे आपको स्थित दिखाई देगा वह हमारी अरावली की पहाड़ियां, मतलब चार नंबर ऑप्शन सही है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी के ऊपर जिक्र करना है, कार्पल्स है, अल, अल्ना है, रेडियस है या स्टेप्स है। हमारे भारतीय, हमारा जो भार ह्यूमन बॉडी है इसकी सबसे छोटी हड्डी का नाम आपको जवाब देना है। तो यहाँ पर स्टेप्स के ऊपर आपको टिक करके नंबर प्राप्त करना है। कान में हड्डी पाई जाती है, मध्य कान में स्थित यह हड्डी है। तो दोस्तों इस प्रकार से आज की ये शानदार क्लास का यहाँ पे समापन होता है।
लेकिन जैसा कि आज साल का अंतिम दिन का एक दिन पहले, मतलब सेकंड लास्ट डे है, लेकिन आपकी static gk की आज अंतिम क्लास है 2022 की। सर कल क्यों नहीं होगा? कल क्योंकि सैटरडे के दिन आप लोगों के लिए मैं करंट अफेयर्स की बहुत ही जो भी हमारी बातें हुई, फीफा वर्ल्ड कप हो, हमारा कॉमनवेल्थ गेम्स हो, अपॉइंटमेंट हो, हमारे यहाँ पर जो भी बड़े-बड़े स्कीम्स आई, उन सब के ऊपर चर्चा करेंगे प्रातःकाल 6 बजे। प्रातःकाल 6 बजे हम उसके ऊपर विस्तृत तौर पे चर्चा करेंगे। लेकिन आप सभी लोगों को हमारे उस सेशन में जुड़ने के लिए प्रातःकाल उठना पड़ेगा। testbook के ऑफिशियल यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर आपको वहां पर आना पड़ेगा, है ना। लेकिन अभी तक अगर आपने ssc Supercoaching में इनरोल नहीं किया है, बहुत शानदार देखिए प्लेटफॉर्म है ssc Supercoaching का, यहाँ पे अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो आप इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज के वीडियो, बेस्ट हमारे मॉक टेस्ट और स्टडी पीडीएफ के जरिए यहाँ पर जुड़ सकते हैं। समझ रहे हैं, यहाँ पे आप जुड़ सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। और आपको इन दो दिनों मतलब 30 और 31 में शानदार ऑफर मिल रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको प्रारंभ में ही बताया था, <clears throat> यहाँ पे एक बार आप देखिए क्या हो गया भाई, प्रारंभ में मैंने आपको बताया था, यहाँ पर आप अगर देखेंगे, थोड़ा सा ऊपर लेके चलते हैं मामले को। अरे भाई साहब कितना ऊपर है, कितने क्वेश्चन आज हमने करा दिए, बहुत करा दिए। तो जितने भी देखिएगा यहाँ पर सबसे पहले तो हम ऊपर आ चुके हैं, यहाँ पे <clears throat> देख सकते हैं यहाँ पे आपको SSC GD का कोर्स मात्र दो सौ चौबीस रुपए में मिल रहा है। दोस्तों ये कोर्स में सिर्फ वीडियो नहीं है, मॉक टेस्ट, पीडीएफ, क्विजेस सब कुछ है, लेकिन सिर्फ दो दिनों के लिए। उसके बाद से ये कोर्स हट भी जाएगा, मतलब आपके उससे बस जितने इनरोल किया है वो पढ़ पाएंगे। तो इनरोल कर लीजिए। कूपन कोड सर का क्या है, पंकज चौबे, जानते हो ना पंकज सर का ना, तो पंकज यहाँ पर लिखना है, चौबे का सी लिखिए, दो सौ चौबीस रुपए में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो SSC सीएचएसएल का कोर्स भी सेम इसी कॉस्ट का आपको मिलेगा, पंकज सी कूपन कोड का इस्तेमाल करिए, ये भी मिल जाएगा आपको। अगर आप यहाँ पर SSC सीजीएल टीयर 2 की तैयारी कर रहे हैं आठ सौ निन्यानवे रुपए में, और साथ ही साथ किसी एक व्यक्ति को कार जीतने का भी मौका है शानदार तरीके से। और आप यहाँ पर देखेंगे अगर तीनों का कंबाइंड पैकेज लेना चाहते हैं तो यह हमारा मात्र अट्ठारह सौ उन्नीस रुपए में कूपन कोड पंकज सी इस्तेमाल करके जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से यह आपका पूरा का पूरा पैकेज है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। कार मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, कार मिलेगा, कार मिलेगा, सब मिलेगा एक व्यक्ति को। लेकिन।